नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइज, ये जो वीडियो होने वाला ये एसआई जो है सो मेंस के ऊपर होने वाला, ध्यान रखिएगा। अब प्रीलिम्स का पेपर आप दे चुके हैं गाइज, रिजल्ट भी जो है सो रैंक इन्होंने डिक्लेयर कर चुका है। अब सभी को पता लग गया होगा पेपर का प्रीलिम्स का क्या लेवल है, क्योंकि एसआई प्रीलिम्स की प्रिपरेशन Competition Community बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कराया था यूट्यूब पर। और अगर मैं मैथ्स की बात करूं, क्योंकि मैंने मैथ्स पढ़ाया था वहां पे आप लोग को, तो मैथ्स के जो 10 क्वेश्चन थे मुझे लगता है कि आपको एहसास अच्छे से हो गया होगा सर आपकी वीडियो से बाहर नहीं आया था। कुछ क्वेश्चन के डेटा तक सेम था, कुछ क्वेश्चन के टाइप में से कुछ डेटा चेंज किया गया था। लेकिन अगर वो दोस्त 10 वीडियो आप देख करके अगर प्रीलिम्स देने गए होंगे, मुझे नहीं लगता है कि आपको ज़्यादा परेशानी हुई होगी। अब बात है मेंस की। बहुत सारे बच्चे बोले थे सर प्लीज मेंस में कुछ गाइड कर दें सर, किस लेवल के क्वेश्चन आएंगे, क्या पैटर्न होगा। तो हालांकि 2012 के बाद एसआई मेंस हुआ नहीं है, लेकिन अगर आप छत्तीसगढ़ की बात करें तो आपके पिछले 2 साल से जो भी एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट हो रही है, जो व्यापम भी कंडक्ट करा रही है, उसमें भी हमने 2022 से जो ऑब्जर्व किया है वो एक पैटर्न में चेंज हुआ है। मैथमेटिक्स की फील्ड की बात करूँ तो एक क्वेश्चंस की जो लेवल आपको दिख रहा होगा, अचानक जो है सो ये इंक्रीमेंट किया है, अचानक ये अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पूछना शुरू कर दिए और खास करके वैसे क्वेश्चन जो वो सीधे आपके व्यापम में जो एग्जाम कंडक्ट कराया है वो एसएससी सीजीएल के मेंस के क्वेश्चन हुआ उठा करके डाल रहे हैं। 2022 से जितने क्वेश्चन हुए हैं। ऐसे केस में सर आप एसआई के मेंस के बारे में क्या बोलेंगे, क्या यहाँ भी क्वेश्चन का लेवल डिफिकल्ट होगा? हम बोले हाँ, अगर मेंस है तो प्रीलिम्स से डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछेंगे ही पूछेंगे, उसमें कोई शक की बात नहीं है। इस बार कुछ बच्चे जो जो जितने बच्चे ने सीजी ये CGPSC का जो प्रीलिम्स का पेपर देखा, उसमें सी सेट के पेपर में वहाँ भी मैथ्स के लेवल अच्छे देखने को आपको मिले थे, तो आप इसको नकार नहीं सकते। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पे हम थोड़ा सा आएंगे, इसके सिलेबस के बारे में बात करेंगे, वहाँ पे टाइम को लेकर के बात करेंगे, तो उस पर जब नज़र हमारी जाती है तो वहाँ पे दो चीज़ें निकल के सामने आएंगी। आइए हम पहले बात करते हैं। तो ये आप मैक्सिमम दोस्तों तो वीडियो शेयर कर देना, क्योंकि मेंस जो भी बच्चे एसआई का देने जा रहे हैं बहुत हेल्पफुल होगा, याद रखिए। क्योंकि मैं जो क्वेश्चंस का लेवल है वो मैं लेवल के क्वेश्चन ही कराऊंगा, आपके मेंस में जो क्वेश्चन संभावित हो सकते हैं उसी के बारे में हम बात यहाँ पे करेंगे। अब यहाँ पे बहुत जो है सो बेसिक क्वेश्चन की उम्मीद ना करें, इसके लिए आप फिर मेरे प्रीलिम्स के 10 वीडियो जाके देख सकते हैं बेसिक के लिए। यहाँ पे क्वेश्चन का लेवल बहुत अच्छा देखने को मिलेगा स्टैंडर्ड। चलिए तो गाइज आप यहाँ पे देख रहे हो वायरल क्वेश्चंस मैं आपको हेडिंग डाल के दे रहा हूँ कि मतलब वो क्वेश्चन जो संभावित हो सकते हैं एग्जाम में उसी लेवल की हम बात कर रहे हैं, आपकी माइंड को डेवलप करने का एक प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। चलिए तो उम्मीद करता आप सारे को शेयर कर देंगे। अब देखिए बात है कि इसके सिलेबस पर नजर डाल लीजिएगा। सर ये 5 पेपर होंगे दो दो सौ का, मतलब 1000 मार्क्स का। हम बोले हाँ बिल्कुल सही है। तो अगर हम सारे को अब सिलेबस आप सभी बच्चे के दिमाग में छप गया होगा, जो भी बच्चा मेंस देने जा रहा है, इस पर हम ज़्यादा चर्चा ना करें। हम बस ये एप्टीट्यूड पे जरूर बात करना चाहूँगा। ये एप्टीट्यूड की बात करें सर किस लेवल के क्वेश्चन होंगे, ये दो चीज़ से डिसाइड आप कर सकते हैं। सर ये अगर प्रीलिम्स की बात करें तो एक क्वेश्चन तो 2 मार्क्स का था, हम बोले हाँ। तो उस तरह से अगर वही पैटर्न को यहाँ पर अगर हम ध्यान रखें तो सर यहाँ से 200 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, हम बोले हाँ, इसका मतलब यहाँ पर 100 क्वेश्चन आएंगे, हाँ मार्क्स कितना होगा 200। लेकिन आपको नज़र टाइमिंग पर देना चाहिए, वो टाइमिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर सर यहाँ पे बात करें टाइमिंग का तो ये 2 घंटे दे रहे हैं, तो यार एक चीज बताओ, 100 क्वेश्चन 2 घंटे बच्चों से अगर वो सॉल्व करवा रहा है तो पेपर बहुत डिफिकल्ट नहीं सेट कर सकता है। इस बात को ध्यान देख लीजिए एक बार, क्योंकि 2 घंटे 120 मिनट में अगर वो 100 क्वेश्चन मेंस में सॉल्व करवा रहा है मैथ्स और रीजनिंग का, इसमें इसमें एक अनुमान माना माना चलो कि 50 रीजनिंग 50 मैथ्स, ये रेशियो वेरी करती है, ये एक्चुअली लिख करके नहीं देती है, यही तो दिक्कत है व्यापम का ना। हो सकता है मैथ्स 50 या 60 पूछ ले, 40 रीजनिंग पूछ ले, लेकिन आप मान के चलो 50-50 का वेटेज देखने को मिलेगी आपको यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो टाइमिंग को देख करके आप बोल सकते हैं सर क्वेश्चन इजी टू जो है सो मॉडरेट आएगा, डिफिकल्ट लेवल ये चाह कर भी नहीं दे सकता है। और आप सभी एस्पायरेंट को गाइज एक मैसेज देना चाहूंगा कि ये एसआई का जो पेपर है यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट आपका बहुत बड़ा एक समस्या बनने वाली है अगर इस पे ध्यान नहीं देंगे तो। अभी तक आमतौर पे व्यापम के बच्चे और cgpsc के बच्चे करते क्या है कि वो मैथ्स को थोड़ा सा बाद में वेटेज देते हैं, क्योंकि यही वो पेपर है जहां पे कह करके नंबर लाओगे, बोल करके लाओगे, सर मैथ्स में इतना बनाया हो तो बनाया हो, गलत नहीं हो सकता है। सबसे स्कोरिंग पेपर यही होने वाला है और मैं इतना आसान करके दूंगा, घबराने की जरूरत आपको नहीं है। ये आपको मैं अभी सी सेट पढ़ाया तो आपको एहसास हो गया होगा, वहां भी मैंने जिस लेवल से पढ़ाया और पढ़ाने का जो अप्रोच है वो आपको समझ में आ ही रहा होगा, है ना। तो सर यहाँ पे टाइमिंग कैसे मैनेज करूँ, इसके लिए क्या करना होगा, तो मैं आपको जो बता देता हूँ। जो बच्चे कर जो एसएससी, क्योंकि ये धीरे धीरे एसएससी के एसएससी की ओर शिफ्ट होने लगा है। आपने देखा होगा इस इस, इस साल से पहले एसएससी पैटर्न को इसी तरह था कि 100 क्वेश्चन 2 घंटे टाइम मिलता था, तो वहाँ पे स्पीड की बहुत आपकी रिक्वायरमेंट है। तो मैं थोड़ी सी इस पर बात जरूर करूंगा, आप सभी एस्पायरेंट के लिए एक मैसेज मेरा रहेगा कि सर स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हैं ताकि हम 2 घंटे में 100 क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकें। तो ये पेपर तो ये ऑफलाइन लेगा, लेकिन आप कैसे इसकी मैनेज करोगे ध्यान सुनना। जब जब आप ऑफलाइन मॉक दोगे, मॉक टेस्ट है ना, जब मॉक टेस्ट देंगे घर में भी आप, तो गाइस याद अपना जो मोबाइल है उसका टाइमर जरूर शुरू कर लेना और अपने आप को 2 ही घंटे समय देना। भले 2 घंटे में 30 क्वेश्चन बने पहला टेस्ट में, कोई बात नहीं है, 2 घंटे से 1 मिनट एक्स्ट्रा आप नहीं लोगे, क्योंकि अपने आप में ईमानदार होना बहुत जरूरी है। हो सकता है पहले टेस्ट में 2 घंटे में 30 ही क्वेश्चन बना, लेकिन अगला क्वेश्चन में, अगला टेस्ट में 40 बनाएंगे, 50 बनाएंगे, लेकिन आप मेंस से पहले जितना मौका लगा दें कि आपका टाइम मैनेज हो जाए। जब भी लगाएं तो टाइमर शुरू कर लें, मोबाइल को याद रखिए कोई कॉल वॉल ना आ जाए, डिस्टर्ब ना हो। तो ये एक ही तरीका कि आप टाइमर के साथ टेस्ट दें, जब भी दें टाइमर के साथ, टाइमर शुरू कर दें, 2 घंटे में एग्जैक्ट आपको रुक जाना है, ठीक है। और ऐसे कर करके अगर आप 30 प्लस मॉक अगर लगा लेते हैं, मुझे नहीं लगता कि आपको इस टाइमिंग का इशू जाएगा। लेकिन टाइम मैनेजमेंट सिर्फ और सिर्फ मॉक से होगा, इस बात को फिर मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। हाँ, कुछ बच्चे का मैसेज ये था कि सर आप लोग ऑनलाइन पढ़ा रहे हो, सर इसके लिए ऑफलाइन बैच क्यों नहीं ला रहे हो। तो गाइस इस पर हम काफी बात की, कई बच्चे हमको टेस्ट सीरीज के लिए मैसेज किया था, बता दूं तो एसआई मेंस का टेस्ट सीरीज जो है सो 1 मार्च से शुरू कर दिए, ठीक है। ये बात ऑफलाइन में आप आकर के देख सकते हो, आप ऑनलाइन भी दे सकते हो, ठीक है। एसआई मेंस का टेस्ट सीरीज आप चाहें तो बिलासपुर, राजनांदगांव, रायपुर और दुर्ग चारों ब्रांच में जाकर के ऑफलाइन भी अटेंड कर सकते हो या ऑनलाइन भी कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, एसआई मेंस का ऑफलाइन बैच को लेकर बच्चे बड़ा परेशान थे, तो मैं आपको बता दूं सारे बच्चे को अभी एसआई मेंस का कोई डेट आया नहीं है, लेकिन तेरह मार्च से ऑफलाइन जो है सो बैचेज Competition Community हर एक ब्रांच पर ला रही है। ध्यान रखना ये बात को ना, तेरह मार्च से डेट नोट कर लीजिएगा। जिन बच्चे को लगता है सर मुझे थर्टीन मार्च से करना है तो ऑफलाइन सेंटर पे आ सकते हो, बिलासपुर में भी, रायपुर में, दुर्ग और राजनांदगांव, चारों सेंटर पर इसके ऑफलाइन बैचेज तेरह मार्च से आ रही है, ठीक है। और मैथ्स मैं पढ़ाऊंगा, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है दोस्त। चलिए, तो मैथ्स के जो लेवल होनी चाहिए, आराम से सिलेबस खत्म कर दूंगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये बात हो गया। एक छोटी सी जानकारी मैं अपने एंड से देना चाहूंगा, एसआई को लेकर मैं इतना ही बोलना चाहूंगा। सीधा सवाल की शुरुआत करते हैं, आपका टाइम नहीं लेंगे, लेकिन एक बात हम आपको जानकारी जरूर देना चाहूंगा। चलिए बात करते हैं। देखो, एक एस आई एस एस सी को लेकर के ना, छत्तीसगढ़ में पिछले पांच साल से मैं हूं, तो एक काम तो यहाँ पे मैं करना चाहता हूं सभी बच्चों के लिए ना, सभी एस्पायरेंट के लिए, कि दोस्त जितने बच्चे ऐसे हैं जो अभी टेंथ पास कर लिए हैं और टेंथ पास करके मुझे बुरा तब लगता है ना, वो टेंथ पास करके कहीं प्राइवेट जॉब करने चले जाते हैं, क्योंकि उसको ये पता ही नहीं है कि सर टेंथ के बाद भी हम गवर्नमेंट जॉब लेकर के चालीस ईयर हम कमा सकते हैं। आपको पता होगा, आप ज़्यादातर बच्चे को टेंथ के बाद भी एसएससी जो है सो एसएससी जीडी इस बार छियालीस हज़ार वैकेंसी निकाली थी, छियालीस हज़ार। और आपको पोस्ट कौन मिलेगा? BSF, CISF, CRPF, NT NTA, ITBP वगैरह जो पोस्ट होती है ना, वो सारी पोस्ट मिलती है। सो चालीस हज़ार से स्टार्टिंग सैलरी है। तो इस पर मैं छत्तीसगढ़ में एक अवेयरनेस के तहत मैं काम करूंगा। और अच्छी बात है, Competition Community के लिए अलग से सेपरेट टीम बना लिया है, इसके अलग फैकल्टी मेंबर हैं और बहुत सारे मैक्सिमम फैकल्टी आपको छत्तीसगढ़ के बाहर के मिलेंगे, छत्तीसगढ़ के फैकल्टीज में आपको एक भी नहीं मिलेगा, ठीक है। किसमें? एसएससी, बैंक और रेलवे में। इसको पीएससी से जोड़ के मत देखिएगा, ये पूरी तरह से अलग टीम है, अलग सेपरेट ये सब कुछ है, ठीक है। इसका हम बैचेज हर एक चारों ब्रांच में पंद्रह मार्च से लाने जा रहे हैं, ये बताना बहुत जरूरी है। टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है, और अगर आप ग्रेजुएशन है, आपको लगता है सर छः महीने के अंदर हमको कुछ करना है, तो आप एसएससी की ओर जा सकते हैं, क्योंकि रेलवे ने बोल दिया है कि हम एक लाख पैंतीस हजार पोस्ट इस बार देने जा रहे हैं। कितना? एक लाख पैंतीस हजार। मैं एक जानकारी के लिए बता दूं, कुछ बच्चे जानकारी के अभाव में पढ़ाई छोड़कर घर चले जाते हैं। नहीं नहीं, कोई दिक्कत हो आप मिलने ब्रांच आओ, हम लोग जितना हेल्प हो सकता है मैं आपकी करूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इस बार याद रखिएगा, चुनाव है, एक लाख पैंतीस हजार वैकेंसी रेलवे देने जा रही है। एसएससी हर साल आपको पता है अस्सी से नब्बे हजार पोस्ट हर साल निकालती है, ठीक है। बैंक की बात करें, हर साल चालीस से पैंतालीस हजार पोस्ट निकालती है, इसकी जानकारी जिन बच्चे नहीं है, ये अवेयरनेस छत्तीसगढ़ में फैलाना बहुत जरूरी है, ठीक है दोस्त। तो एसएससी बैंक रेलवे की सेपरेट बैच है ना, हाइब्रिड क्लास मॉडल के साथ पंद्रह मार्च से सर्विस सेंटर पे आ रहा, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या बेनिफिट होगा समझना। हम चाहते हैं कि आप सभी बच्चे एक मेगा टेस्ट है, फ्री मेगा टेस्ट, इसमें टॉप पचास बच्चे को प्राइज देने जा रहा हूं। टॉप पचास बच्चे को इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है, वेबसाइट पर जरूर कर लीजिएगा। आप एसएससी बैंक करें या नहीं करें कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप पीएससी के बच्चे हैं, आप एसआई मेंस के बच्चे हैं, क्वेश्चन आपसे ही बनेगा, क्योंकि आप वही मैथ्स पढ़ रहे हैं, वही रीजनिंग पढ़ रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि अगर आप जरूर पार्टिसिपेट करिए इस मेगा टेस्ट में, और टॉप फिफ्टी बच्चे को प्राइज मिलेगा, टॉप थ्री को मिलेगा टैबलेट। तो मुझे उम्मीद करते हैं टॉप है ना टैबलेट बहुत सारे बच्चे जीतेंगे। अगर फोर से लेकर के बहादुर अगर ट्वेंटी तक रैंक लाएगा तो आपको जो है सो बुक्स प्लस बैग दोनों दिया जाएगा। अगर ट्वेंटी वन से फिफ्टी तक रैंक आएगा बहादुरों तो आपको बैग दिया जाएगा। तो ये उम्मीद करते हैं चौदह मार्च को मेगा टेस्ट है, तो आप रजिस्ट्रेशन जितना हो सके जल्दी कर लें ताकि आपको इसका लाभ मिल सके, ठीक है। चलिए अब हम सीधे सीधे क्वेश्चन की ओर लेकर चल रहे हैं। पहला टॉपिक हम परसेंटेज पढ़ा रहे हैं। परसेंटेज क्या, ये कुछ हम बेहतरीन सवाल जो मेंस लेवल में इंपॉर्टेंट हो सकता है हम उस पर बात करेंगे। फिर अगला टॉपिक आपको हम प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ाने जा रहे हैं। फिर टाइम एंड वर्क, जितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से वेटेज ज्यादा होता है, हम अब सभी बच्चे को हेल्प करने की पूरी प्रयास करूंगा। हम ज्योमेट्री पर भी वीडियो बनाएंगे, हम मेंसुरेशन पर भी वीडियो बनाएंगे, मैं पहले आपको ही बता दे रहा हूं, ठीक है। चलिए बाद में शुरू करते हैं सीधे क्वेश्चन की ओर, ठीक है। पहले कुछ क्वेश्चन आसान होंगे एक दो, ताकि आपको थोड़ा सा ना आपकी आत्मविश्वास को थोड़ा हम बढ़ा सकें। अब उसके बाद आपको सवाल का लेवल आपको बेहतरीन देखने को मिलेगा। पहला सवाल बहादुर आपके स्क्रीन पे आ चुका है। हम बात करना शुरू करते हैं सर किस लेवल के सवाल है यहाँ पे और क्या अप्रोच होनी चाहिए। ये एरर वाले सवाल इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन एरर वाले सवाल कई बार फ्रैक्शन में पूछा जाता है। अभी आपको पीएससी में देखे थे गाइस, वो आपके एक नंबर में पूछ दिया था, लेकिन जब फ्रैक्शन में पूछेगा बच्चे घबराहट उसके अंदर पैदा होती है, लेकिन नहीं घबराना है ना। सुनो सवाल क्या बोला कि सर एक स्टूडेंट, एक विद्यार्थी है ना, एक संख्या को ना समझो पांच बटे चार से इसको गुना करना था, गलती से उन्होंने उस नंबर को क्या कर दिया बहादुरों, चार बटे पांच से मल्टीप्लाई कर दिया गलती से। तो सर ये गलती के कारण इसको एज कैलकुलेशन में कितने परसेंट का एरर आया। तो कभी भी अगर याद रखिए फ्रैक्शन में अगर दिया जाए तो आपको एक ही काम करना, सवाल को कितना जल्दी खत्म करेंगे ये इस बात पर डिपेंड करता है कि नंबर को मानते क्या हो आप। सर नंबर को कुछ भी मान सकते हैं, एस वाई जेड एक्स सौ कुछ भी, लेकिन नहीं मानने तो कुछ ही मान लेंगे, लेकिन हमको जल्दी ना करना बहादुरों। तो उस नंबर को क्या मानेंगे सुनो ध्यान से, सवाल को सॉल्व करने बेस्ट तरीका। देखिए सही क्या है और गलती हमसे क्या हो गई, एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। बड़ा आसान तरीका है, एक लाइन का सोल्यूशन दे रहा हूँ ना, टेंशन मत लो। अब यहाँ पे परसेंटेज का कोई बेसिक उम्मीद मत करिएगा, हमसे क्वेश्चन कराना है, बेसिक अगर पढ़ना है तो आप प्रीलिम्स का जाके पेपर वीडियो देख सकते हो, है ना, मैं ही पढ़ाया हूँ वहाँ पे। सर ये नंबर क्या मान लेना, हम बोले देखो इस बेस के देखो यहाँ पे चार बटे पाँच, ये पाँच बटे चार, तो इसका बेस कितना बहादुर हो सर, इसका बेस तो पाँच और इसका बेस चार है। हम बोले चार और पाँच से कटने वाले कोई नंबर दिमाग में आ रहा है उसी को मान लो। सर चार और पाँच दोनों से कटेगा बीस, हम बोले हाँ तो उसका मन में एलसीएम लेना बीस, तो मान लो सर जो नंबर होगा ना वो बीस होगा। आप सौ भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जल्दी मानने के लिए। चलो अब क्या सही क्या होता, जब एक नंबर को पांच बटे चार से गुना करते सर कौन सी नंबर, तो नंबर माने कितना बहादुर हम बीस। आराम समझना, आराम से, वो बच्चे जो कुछ कभी नहीं पढ़ा मैं तो उसको समझा दूंगा मैं, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे गलती क्या हो गया हमसे, अरे सर गलती हो गया ना कि अब इस नंबर को ना चार बटे पांच से गुना करके कौन सा नंबर, तो सर ये बीस को। अब रिजल्ट देखें सर चार से कराइए ना पांच बार में, मतलब पच पच्चीस आना चाहिए था रिजल्ट। सर ये पांच से कराइए चार बार में, मतलब चार चौका सोलह प्राप्त हो गया हमारे गलती कारण। देखो सही रिजल्ट 25 आना था बहादुरों, आ कितना गया, आ गया सर 16, तो कितना कम हो गया, देखो कितना कमी हो गई सर, ये 9 का कमी हो गया। ये 9 का कमी हुआ किस पे है, 25 पे, क्योंकि नौ सोलह पे 9 कमी मत करना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा बहादुरों, ठीक है सर। तो जिस पे कमी होता है उसी को बेस मानते हैं, और आपको परसेंटेज चाहिए क्योंकि एरर परसेंट पूछा है इसलिए सौ से इंटू कर रहे हैं, तो पच्चीस से कट जाएगा चार बार में, मतलब सर ये हो जाएगा छत्तीस परसेंट का एरर आ गया बहादुरों। कितना हो गया, छत्तीस परसेंट का एरर। कुछ नहीं करना है, दिमाग में नहीं चले तो जो सही रिजल्ट होगा उसी को नीचे रख दिया करो, समझे कि नहीं।
दोनों का डिफरेंस अपन सही रिजल्ट को नीचे रख करके इंटू हंड्रेड कर देना। उम्मीद करते हैं गाइस पहला सवाल आपको क्लियर रहा होगा। इस तरह के सवाल भी बहुत ज्यादा चांस है कि आपके पेपर में बन सकती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। बहादुर अगले सवाल के रूप करते हैं, देखते हैं अगला सवाल क्या है। कोई डाउट हो कमेंट करना। अगर इस दौरान बाबू कभी डाउट होगा कि सर ऑफलाइन सेंटर में हम डाउट पूछने आ सकते हैं क्या, आपको जब मन करे ना तब आप बिलासपुर सेंटर में हम अवेलेबल है, आप तब आ जाना। ये जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर एडमिशन लोगे तभी पूछ सकते हो। तुम्हें फ्रस्ट्रेशन हो रहा है लाइफ में, कोई दिक्कत है बिल्कुल आ जाना यार, तुम है ना समझो आप सब मेरे भाई बहन के समान हो, आओ कभी भी Competition Community आओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर बहादुरों क्या होगा देख लेते हैं फटाफट से, देखिएगा। एक खूबसूरत सवाल है, इस पैटर्न के भी सवाल काफी एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस एग्जाम के इस क्वेश्चन के लिए छोटी सी अप्रोच से सवाल सॉल्व कर लेंगे। ये बात करते हैं, क्या बोला समझना ध्यान से सवाल। <clears throat> सवाल ये बोल रहा है कि सर देखिए कि एग्जाम में जो पासिंग मार्क्स है ना, हम बोले हाँ पासिंग मार्क्स कितना 40%, बहुत बढ़िया। तो उसमें से एक स्टूडेंट है जो 250 नंबर एग्जाम में लाता है, लेकिन वो फिर भी 38 नंबर से फेल हो जाता है। क्या बाबू 250 नंबर लाया तब भी वो 38 नंबर से फेल हो गया। तो बोला सर ये एग्जाम का मैक्सिमम मार्क्स कितना होगा। मैं बताना चाहता हूं कि इस तरह के सवाल जब भी पासिंग मार्क्स वाले सवाल आएंगे तो किसी भी एग्जाम का मैक्सिमम मार्क्स बहादुरों 100% होता है। कितना होता है 100%, याद रखिएगा, ठीक है, 100% होता है मैक्सिमम मार्क्स। चलिए बात करते हैं तो सर इसका अप्रोच क्या होगा। हम बोले ऐसे सवाल के लिए पासिंग मार्क्स को पासिंग मार्क्स के बराबर कर देना। क्या बोला बहादुरों, ऐसे क्वेश्चंस को आप पासिंग मार्क्स को पासिंग मार्क्स के बराबर करो, बात खत्म। तो सर एक जगह तो डायरेक्ट चालीस परसेंट दे दिया, हम बोले बहुत बढ़िया, लेकिन सर ये नंबर से पासिंग कैसे निकलेगा। हम बोले बहादुरों दो सौ पचास नंबर लाया और अगर अड़तीस नंबर से फेल हो गया मतलब अड़तीस नंबर पीछे रह गया, अगर उसको अड़तीस नंबर और दे देंगे तो पास करा देंगे। तो अगर इसको पास कराने के लिए बेटा अड़तीस नंबर और आपको देना पड़ेगा, तो फेल हो जाएगा मतलब प्लस अड़तीस दे देना, अगर अधिक ले आता तो बाबू घटा देते, ध्यान रखना इस बात को। तो देखो ये भी पासिंग मार्क्स, ये पासिंग परसेंट, ये पासिंग मार्क्स दोनों बराबर हो जाएगा। तो यहां से कुछ नहीं करना होगा आपको, फोर्टी परसेंट का मान बहादुर आपको दे दिया है कितना सर, ये हो जाएगा टू एटी एट, और हमको चाहिए सर इस सौ परसेंट का मान, तो कैसे निकलेगा। हम बोले कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे एक परसेंट का मान क्या करेंगे, हम बोले टू एट एट डिवाइड बाई कितना बहादुर फोर्टी। लेकिन रुको ना बहादुर, रुको अधिकारियों, रुकना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब सुनिए ध्यान से, तो सर सौ परसेंट कैसे निकलेगा, हम बोले बड़ा आसान है यार, ए टू एटी एट अपन क्या होगा बहादुरों फोर्टी और इंटू क्या कर देंगे हंड्रेड। अब देखिए कितना आसानी से कट जाएगा सर, ये जीरो जीरो कटा दिया सर, चार से कटाइए कितना बार में, देखो सर ये हो जाएगा बहत्तर बार में जीरो चला जाएगा मतलब सात सौ बीस। तो जो मैक्सिमम मार्क्स होगा बहादुरों, मैक्सिमम मार्क्स जो रहा होगा सात सौ बीस रहा होगा। कितना आसान है यार, पासिंग मार्क्स को पासिंग मार्क्स से बराबर कर देंगे। देखिए ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर, उम्मीद करते हैं दोनों ही सवाल आसान था और आपको क्लियरली समझ में आया होगा। आइए अगले सवाल की ओर रुख करते हैं, क्योंकि मैं पहले कहा था कि आपको हम बेसिक थोड़ा थोड़ा सा लो लेवल से हाई लेवल की ओर जाएंगे ताकि आपको लगे, डायरेक्ट हाई लेवल से कराएंगे तो हो सके कोई बच्चे फ्रस्ट्रेशन होने लगेगा, सर नहीं सर हमारे बस की मैथ तो बात ही नहीं सर, मैथ से तो हमें मोहब्बत कभी होती नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है, कराऊंगा मोहब्बत। आओ इधर।
अब ये सब सवाल थोड़ा थोड़ा मेंस की ओर अप्रोच करने लग जाएगा। सवाल देखने में बड़ा खूबसूरत लगेगा, जब बनाने जाएंगे तो आपको लगेगा यार कैलकुलेशन का यहाँ पे एक लेवल आपको देखने को मिल सकती है। चलिए बात करते हैं, सवाल को पढ़ना शुरू करते हैं। सवाल आखिर क्या दिया है, बोला सर देखो ए का ए व्यक्ति जो है उसका इनकम जो है ना बी से कितना 25% ज्यादा, साफ साफ लिखा है बी की तुलना में ए की इनकम 25% ज्यादा है। बहुत बढ़िया, अब समझिएगा आगे साफ साफ लिखा है देखो सर कि जो बी का इनकम है ना, यहाँ पे सी का जो इनकम है वो पैंसठ परसेंट जो है सो किससे कम है सर, इन दे, इनके दोनों के सम से। बहादुरों साफ साफ लिखा है ए और बी की आय का जो योग है, जोड़ है ना, उससे पैंसठ परसेंट कौन है कम, सी। रुको मान लेते फटाफट से, रुक जाओ, रेशियो से बनाओ क्या, चलो ये 25 परसेंट का मतलब Mithun Sir बताओगे, हम बोले हाँ। तो भाई वो दो तरीका है, या तो सौ मान लो बात बराबर है, या तो 25 परसेंट का मतलब सीधा सीधा बोल सकते हैं एक बटे चार। अब कंपेयर ए का बी से क्या मतलब नीचे वाला क्या हो जाएगा बी, सीधा सीधा बात एक ये भी तरीका है। अगर ऐसा नहीं समझेंगे तो सीधा सीधा एक और बात समझ लो, और आसान कर दूं क्या, चलो ठीक है। देखिए कंपेयर किससे करा, ए और बी से। बोला ए अगर बी से 25 परसेंट ज्यादा, तो हमने आपको एक कॉन्सेप्ट समझा के रखा, फिर समझा रहा हूं, जिससे कंपेयर किया जाएगा बहादुरों उसी को मानेंगे 100। तो यहां से आप बोल सकते हो देखो सर ये हो जाएगा 100, तो ये 25 परसेंट ज्यादा है, मतलब ये कितना हो जाएगा सर 125। हम बोले बहुत बढ़िया। अब बात करो सी का, बोला सी का जानते हैं सर पैंसठ परसेंट कम है। हम बोले किससे सर, इन दोनों के योग से। तो सर ये 100 और ये 125, तो हो जाएगा 225। तो 225 का पैंसठ परसेंट बहादुरों अगर कम है मतलब 35 परसेंट रहा है, तो यहां से सीधा सीधा कर देंगे क्या बोलो 35 बटे कितना 100, यहां से काफी कुछ कट जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। अब समझो क्या हो जाएगा सर, ये 25 से करा दूंगा 9 बार में, सर 25 से करा दूंगा कितना बार में बोलो 4 बार में। अब कोई तकलीफ नहीं सर, अब कुछ नहीं करना, अभी भी कुछ बहुत कुछ कटने वाला है। जैसे हम पूरा रेशियो बना लेते तीनों का, तीनों का रेशियो बना दूं, हाँ पांच से कराओ ना सर इसको सात बार में, हम बोले हाँ। पांच से कराओ ना सर इसको बीस बार में, और पांच से करा दो इसको कितना बार है बोलो पच्चीस बार में। अब हम बोले बहादुरों कुछ मत करना, ये जो नीचे चार है इसका क्या काम है, कुछ नहीं सर, ये बटे डिस्टर्ब कर रहा है, इसको इधर सबको मल्टीप्लाई कर दो, फ्रैक्शन आ जाएगा, ये इंटीजर बदल जाएगा। सर चार से कर दूंगा तो ये पच्चीस गुने चार कितना होता है, हम बोले सौ होता है, देखते चलना पड़ेगा ना आराम से। सर ये बीस गुने चार कितना होगा, हम बोले अस्सी होगा, और यहाँ पे देखो कितना हो जाएगा सर सत्रहवां कितना हो जाएगा तिरसठ। अब जो पूछा वो बता देंगे। बोला देखो सवाल ये बोला है कि सी जो है सो ए से कितना परसेंट कम है। हम बोले बहादुर काहे पेन चला रहे हो, मत चलाओ ना, मत चलाओ। ये सौ रहा है, ये कितना सिक्सटी थ्री, तो साफ साफ दिख रहा है सैंतीस कम है सौ पर, मतलब सैंतीस परसेंट सीधा सीधा आंसर आप मार सकते थे। तो यहां से सवाल का लेवल थोड़ा आपको डिफिकल्ट मिलना शुरू होगा, जो मेंस लेवल के लिए रिक्वायरमेंट है, क्योंकि आपको पता है कि मेंस लेवल में जो सवाल का लेवल होती है वो आपको करना पड़ेगा। हम जब सी सेट पढ़ा रहे थे तो वहाँ पे थोड़ा आपसे डिफिकल्ट क्वेश्चन हम करा रहे थे, कुछ बच्चे बोले सर बड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, लेकिन जब सी सेट का पेपर आपने देखा तो आपको एहसास हुआ नहीं सर जो करा रहे थे वो सही था, ठीक है। चलिए गाइज अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला, फिलहाल इसका आंसर 37% आ चुका है। एक और खूबसूरत सवाल देखते हैं क्या है। इस तरह के सवालों को सर करना क्यों जरूरी है, ये इंपॉर्टेंट है, आइए पढ़ते हैं।
बोला किसी भिन्न के जो अंश है ना सर उसको 30 परसेंट से वृद्धि कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, और उसके जो हर है ना उसमें 20 परसेंट की कमी कर दिया जाए। इसके कारण जो है सो जो मुझे फ्रैक्शन प्राप्त होगा, जो मुझे भिन्न प्राप्त होगा वो पाँच बटे क्या होगा, दो प्राप्त होगा। तो आखिर मूल भिन्न क्या था? तो बहुत एक लाइन का आसान सवाल है, देखिएगा एक लाइन का ना। हम लोग कैसे शुरू करते हैं, देखिए मान लेते हैं जो भिन्न है ना, जो मान्य जो फ्रैक्शन आपको बोलते हो ना, जो मान्य जो भिन्न है ना, उसको मान लेते हैं कि सर ये x अपन क्या हो जाएगा, y रहा होगा। अब देखते रहिएगा, मैंने एक बात समझाया कि दुनिया की हर एक नंबर अपने आप में सौ परसेंट होता है, इवन आप भी अपने आप में सौ परसेंट हो, ये बात मानना पड़ेगा आपको। हम बोले मान गए। ध्यान सुनो बहादुरों, परसेंटेज पढ़ लो तो परसेंटेज की इंक्रीमेंट और परसेंटेज की डिक्रीमेंट को समझना पड़ेगा। जैसे अगर मैंने बोला कि 20 परसेंट बढ़ गया तो आप समझ लेना कि 120 परसेंट हो गया, क्योंकि वो अपने आप में 100 परसेंट पहले से रहा होगा। अगर किसी को 30 परसेंट बढ़ाओगे बहादुरों तो बढ़ करके 130 हो जाएगा। किसी को अगर 50 परसेंट से बढ़ा रहे हैं तो बढ़ करके 150 हो जाएगा। अगर किसी को बीस परसेंट कम कर रहे हैं तो याद रखिएगा वो सौ से घट करके अस्सी हो जाएगा। ये इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ध्यान रखिएगा तो आपको प्रोसेस की जरूरत ही नहीं है। सर आपने बोला सर न्यूमरेटर है नहीं, यानी ऊपर में बोला अंश को सर 30 परसेंट से बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा बहादुरों, 130 हो जाएगा। डन, ठीक है सर। हम बोले हाँ ठीक है। अब समझना, अब बोलो सर क्या होगा, हम बोले इसको आप 20 परसेंट से कम कर रहे हो तो 20 परसेंट से कम होगा घर कितना होगा सर, ये 80 परसेंट होगा। आप चाहो परसेंट लगा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और जैसे ये काम किए तो ये फ्रैक्शन जो बन जाएगा कितना बन जाएगा सर, पांच बटे दो। अब एक लाइन सिर्फ कट्टम पिट्टी मचा दो बहादुरों, सर ये परसेंट से परसेंट खत्म, जीरो से जीरो खत्म, सर ये दो से कराओ ना चार बार में। हम बोले अच्छा अब क्या करें, अब कुछ नहीं, चार को उधर पांच के साथ मल्टीप्लाई कर दो और ये तेरह नीचे आ जाएगा। तो मूल्य भिन्न जो प्राप्त हुआ बहादुरों वो मूल्य भिन्न क्या हो गया सर, ये चार पंचे बीस और बटे कितना हो जाएगा तेरह। तो आप देख सकते हैं सर जो हमारा जो मूल्य भिन्न रहा होगा वो बीस बटे कितना रहा होगा बहादुरों, तेरह रहा होगा। ऑप्शन नंबर कहाँ दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह से सवालों के लिए आप धीरे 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 क्या कर सकते हैं, आप इसको प्रैक्टिस में ला सकते हो और आप कहीं भी गलत नहीं होगा। हाँ कई बार क्या करता है सर, दो सौ परसेंट बढ़ा देता है, तीन सौ परसेंट बढ़ाता है, मैं उसकी चर्चा थोड़ा कर लेता हूं। अगर ये तीन सौ परसेंट बढ़ाता है तो यहाँ पे चार सौ गुना करते हैं, क्यों? क्योंकि सौ परसेंट तो अपने आप में होती है। अगर ये दो सौ परसेंट से बढ़ाता है बहादुर तो क्या करते, तो याद रखिएगा वो तीन सौ हो जाता। सौ जितना बोले उसमें सौ जोड़ देना, तीस बोला सौ जोड़ के एक सौ तीस कर दिए, अगर तीन सौ बोलता सौ जोड़ के चार सौ कर देते। ध्यान रखना, प्रैक्ट मतलब कॉन्सेप्ट भी साथ साथ बता रहा हूं कि इस टाइप के कोई सवाल आए तो उसको छोड़िएगा मत। चलिए अगला सवाल बहादुर आपके स्क्रीन पे कुछ यूं रहा, देखते फटाफट से। देखिए एक और खूबसूरत सवाल, हम चाहते हैं कि इस तरह सवाल काफी इंपॉर्टेंट, इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। इसको जो हम सॉल्व करने तरीका बताऊंगा बहुत ही यूनिक होगा, क्योंकि इस पर इस पर सवाल आपको मेंस में पूछने का बहुत चांस है, बहुत चांस है। ठीक है, आइए बात करें। बोला सर चीनी का कीमत मार्केट में 30 परसेंट से कम हो गया तो बताइए कंजम्पशन कितना परसेंट बढ़ जाएगा अगर ओवरऑल जो है सो खर्च को ये 10 परसेंट से सिर्फ कम किया। हम बोले हाँ सर ये ओवरऑल खर्च क्या हुआ बताओगे क्या? हम बोले हाँ बताते हैं तुमको, सब समझाते हैं, प्यार से समझाते हैं। ठीक है आप समझो, हम मार्केट गए चीनी खरीदने तो ये प्राइस होता है ना, हाँ बोले हाँ, एक होता है कंजम्पशन, मैं आपको सारा टर्म समझाता हूँ, इसको हिंदी में बोलते हैं खपत। ठीक है बहादुरों, खपत बोलते हैं।
जैसे मैं समझाऊं कि मान लो बहादुर बीस रुपया किलो चीनी मिला था, पांच किलो चीनी लाए तो दोनों को प्रोडक्ट जो गया वो टोटल खर्च बताता, टोटल एक्सपेंडिचर मतलब टोटल खर्च, ठीक है बहादुरों, टोटल एक्सपेंडिचर तो कितना हो जाएगा सौ। तो याद रखिए इस तरह सवाल में आमतौर पर भाषा में यही तीन वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। कौन कौन? खर्च मतलब प्राइस, कंजम्पशन और एक्सपेंडिचर मतलब खर्च, ठीक है भाई। तो इस क्या सही इस तरह करेंगे, हम नहीं करना नहीं है, बट आपको बता रहा हूं कि जैसे प्राइस घट गया तो तुम्हारा ओवरऑल खर्च कितना कम कर लिए तुम लोग, दस परसेंट। नॉर्मल सवाल में क्या होता है बाबू, सिर्फ इसको कांस्टेंट रखा जाता है, लेकिन ये सवाल थोड़ा एडवांस लेवल का है जहां पर इसको भी परिवर्तन कर रहा है, इसको भी परिवर्तन कर रहा है, जहां पे बच्चे मिस्टेक करते हैं। तो हमारे हिसाब से पेन क्यों चलाओगे पेपर, मत चलाओ। आइए हम जो लाजवाब तरीका बता रहे हैं बहादुर उस पर बात करते हैं। आइए देखो, कुछ नहीं करना, जबरदस्ती तुम लोग जबरदस्ती को खर्च को सौ मान लेना। क्या बोला? जबरदस्ती खर्च को सौ मान के सवाल की शुरुआत करिए, कभी गलत नहीं होगा अभी तक जितनी सवालें पूछा है, ठीक है। हम बोले ठीक है सर, सौ को मान लिए। अब समझिएगा, अगर ये प्राइस को बढ़ाए तो आप खर्च को बढ़ा देना, अगर ये प्राइस को घटाए बहादुरों तो आप खर्च को ही कम कर देना, समझे कि नहीं? मतलब जो भी है, अगर प्राइस बढ़ रही है तो आप खर्च को बढ़ा देना, प्राइस घट रही है तो खर्च को घटा देना। यहाँ पे सर तीस परसेंट प्राइस कम कर दिया, खर्च से तुम भी तीस परसेंट कम कर लो फटाफट फटाफट से, ठीक है सर, हो जाएगा कितना सत्तर। जब बाद में पढ़े तो सर खर्च तो ये दस परसेंट ना कम किया, हम बोले अच्छा दस ही परसेंट कम किया, हाँ तो कोई बात नहीं सर, हम तो ज़्यादा कम कर दिए, अगर ये सौ का दस परसेंट कम किए होते ना तो ये कितना होता सर, नब्बे रुपया होता। हम बोले कोई बात नहीं, हम थोड़ा ज़्यादा कम कर दिए, अब क्या होगा, हमको सत्तर से बढ़कर कहाँ जाना पड़ेगा, नब्बे। तो सर सत्तर से नब्बे जाने के लिए कितना बढ़ाना पड़ेगा सर, बीस बढ़ाना पड़ेगा। किस पे बढ़ाओगे बहादुरों, तो सर सत्तर पे बढ़ाऊंगा, बात खत्म, और गुने क्या कर लेंगे सौ। कोई बच्चा पेन मत चलाना सर, एक बटे सात का मतलब चौदह सही दो बटे सात होता है, गुने दो करेंगे तो यहाँ से क्या होगा बहादुरों सर, ये अट्ठाईस बटे कितना होगा, अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट ना, तो अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर आप देख सकते हैं। तो आपकी खपत जो बढ़ जाएगी वो अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट बढ़ेगा, ध्यान रखिएगा। एकदम एक लाइन का सवाल, क्यों पेन चलाएं, क्यों पेन चलाएं बताओ ना, नहीं चलाऊंगा, ठीक है। चलिए उम्मीद करते बहादुरों क्लियर होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल ये रहा, मैं चाहता हूं इस तरह सवाल आप जरूर प्रैक्टिस करके जाइए ताकि लगना चाहिए कि हाँ सर मेन से बैठेंगे तो आपको है ना मजा आना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। एक सवाल पढ़ूं, बहुत खूबसूरत सवाल है। बोला सर एक परीक्षा में ना ए बी की तुलना में दस परसेंट जो है ना वो अधिक अंक प्राप्त किया, ठीक है सर, अब बहुत बढ़िया। सर बी सी की तुलना में बीस परसेंट अधिक अंक प्राप्त किया और सी डी की तुलना में बत्तीस परसेंट कम अंक प्राप्त किए, तो ए सी से दो सौ बहत्तर अंक अधिक प्राप्त किया, तो बी द्वारा जो है सो अंक कितना प्राप्त किया गया। ये वो सवाल है जो आपको बेवकूफ बनाने प्रयास कर रहा है, इतना घुमा दिया कि बच्चा डर से अटेम्प्ट ना करे। लेकिन आपको लगता है कि आप छोड़ दोगे सवाल, मैं आपको छोड़ने दूंगा क्या, लग रहा है कि नहीं? बस हम ये समझ जाएं कि दस परसेंट का मतलब अब उसका फ्रैक्शन कितना होता है, दस बटे सौ का मतलब एक बटे दस। अब इतना समझ जाइए सर बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच होता है। इसके अलावा आपको मैं कुछ समझने का मौका नहीं दूंगा, सीधा सीधा सवाल आपसे सॉल्व करा दूंगा। चलो आप मुझे इतना बताइए, ये ए बी का तुलना करा रहा है ना, हम बोले हाँ ए बी का तुलना करा रहा है, हम बोले ठीक है भाई, ए बी का जो तुलना हो रहा है क्या बोल रहा है सर, ये ए बी से 10 परसेंट क्या ज़्यादा है, तो मतलब अगर ये 100 रहा होगा तो ये 110 रहा होगा, तो 100 110 मतलब ग्यारह बटे कितना रहा होगा, मतलब 10। देख लो, देखो ना अगर ये हम सीधा सीधा फ्रैक्शन डायरेक्ट तोड़ दिए, देखो ना अगर ये 100 रहा होगा 10 परसेंट ज़्यादा मतलब 110, तो ये जीरो कटाओगे तो बेटर है हम कटा करके लिख दिए दस अनुपात ग्यारह। इस भाषा को एक और तरीके से समझना ज़्यादा बेटर होगा, क्या बताऊँ यहाँ पे, लो मैं समझा रहा हूँ सर। ये 10 परसेंट का मतलब क्या होगा, हम बोले एक बटे दस, और नीचे वाला जो होगा वो बी होगा, क्योंकि जिससे कंपेयर किया जाता है उसी को बी मानेंगे ना, बी से किया तो बी मानेंगे नीचे वाला, मतलब बी अगर 10 है तो सर ए क्या होगा, 10 का 10 परसेंट एक ज्यादा होगा, तो वही के लिए यहाँ पे 10 लिखे बी का तो ए का 11 लिखे, समझे कि नहीं। तो नीचे वाला वो टर्म होगा जिससे कंपेयर किया जाता है। ये सब कोर कॉन्सेप्ट है परसेंटेज का जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, हमसे सवाल कराने नहीं आया हूँ बहादुरों, याद रखिएगा कॉन्सेप्ट भी सीखना जरूरी होता है, ठीक है। तो याद रखिए मैं इसको डायरेक्ट भी लिख रहा हूँ, है ना। तो अब अब सारे बच्चे समझ गए सर हम दस और ग्यारह क्यों लिखे, ठीक है, आप समझो। अब बी और सी का तुलना किया गया है क्या कि सर जो बी है ना वो सी से 20 परसेंट ज्यादा है। सारे बच्चे मुझे इतना कमेंट कर दो, 20 परसेंट मतलब एक बटे पांच नहीं होता, हम बोले हाँ। तो अगर सी बहादुरों, अगर सी बहादुरों पांच रहा होगा तो उस पर एक ज्यादा है ना, देख लो ना, बी अगर उससे कितना 20 परसेंट ज्यादा है तो सी अगर बहादुरों पांच रहा है तो ये इससे एक ज्यादा मतलब छह रहा है। देख लो आप बोलो सर रेशियो का फ्रैक्शन जो मतलब रेशियो का बैलेंसिंग जो पढ़ाए थे वो चीज दिख रहा है, हम बोले वही दिखाना चाह रहे थे। आओ आगे पढ़ा, सी बोला बत्तीस परसेंट कम है, सी और डी में अगर हम बोल रहे हैं तुलना करा रहे हैं तो अगर डी अगर सौ रहा होगा ये बत्तीस परसेंट कम है मतलब अड़सठ रहा होगा। देखो अगर सी और डी की यहाँ पे बात करें, अगर डी सौ रहा होगा बात तो बत्तीस कम है मतलब अड़सठ है। अगर इसका रेशियो बना लेते हैं तो इसका रेशियो क्या बनेगा सर, सत्रह अनुपात क्या बनेगा बोलो बीस, हम बोले हाँ अच्छा पच्चीस बना लो ना, ठीक है, हम बोले बहुत बढ़िया। तो सर यहाँ से हम बोल सकते हैं सर सत्रह अनुपात कितना हो जाएगा सर, ये पच्चीस हो जाएगा। अब इसको बैलेंस कर लिया जाए, अब आंसर एक लाइन में दे देगा। बैलेंसिंग तो अब मास्टर हो, बैलेंस कैसे करते थे याद है कि नहीं, हम बोले हाँ ये ए बी और ये सी और ये डी। हालांकि मैं रिकैप करा दूं, हम बोले बैलेंसिंग को एक बार जो बच्चा नहीं भूल गया होगा तो रेशियो का वीडियो यूट्यूब पे मेरा पड़ा है, हालांकि मैं रिकैप अभी करा रहा हूँ, don't worry. पहले ए के लिए क्या करते समझ लो, बैलेंसिंग में क्या होता है दो कॉलम होता है, हम बोले हाँ। पहले ए के लिए क्या करते हैं, ए पहला टर्म है इसलिए फर्स्ट कॉलम को सबको मल्टीप्लाई कर लो। हम बोले कैसे कर लेंगे सर, सत्रह गुने कितना हो गया सर छः, सत्रह छक्का एक सौ दो, एक सौ दो को अगर हम बात रहा हूँ अगर ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा सर बताओ। अरे सर ग्यारह से मल्टीप्लाई ग्यारह दूनी कितना हो जाएगा सर बाईस, और ये कितना हो जाएगा बोलो सर ग्यारह। हम बोले अच्छा ठीक है, तो सर यहाँ से ग्यारह सौ बाईस आ रहा है। रहने दो, रहने दो, कुछ मत करना, कुछ मत करना, ठीक है। अब बी के लिए क्या करते हैं बहादुरों, ऊपर से फर्स्ट कॉलम से एक छोड़ते हैं। ये कौन सा हो सकता है कोई बच्चे की दिक्कत जाए तो यूट्यूब पे मेरा रेशियो का कई वीडियो पड़ा है, वहां पे एक बार जाकर के दस मिनट जरूर टाइम दे दीजिएगा, क्योंकि अभी का सवाल ऐसा हो रहा है ना कि वो टाइम एंड वर्क को भी बैलेंसिंग से मर्ज कर रहा है, वो परसेंटेज को भी मर्ज कर रहा है, वो प्रॉफिट एंड लॉस को भी मर्ज कर रहा है, इसलिए बैलेंसिंग आपके टाइम में आना चाहिए आप सभी को। तो हमने क्या किया, फर्स्ट एलिमेंट के लिए फर्स्ट कॉलम को सबको मल्टीप्लाई कर दिया। अब दूसरा एलिमेंट बी है, बी के लिए क्या करते हैं, है ना, ऊपर से पहले कॉलम से एक एलिमेंट को छोड़ना पड़ता है, इसके सामने में जो होगा इसके बदले में उसको लेना पड़ता है। तो अब ले लूं सत्रह गुने छह एक सौ दो पर एक दस से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा बहादुर, देख लो यहाँ पे एक हजार कितना हो जाएगा बीस। आइए अब सर सी, तो सी कैसे जाएंगे, सी पर जाने के लिए दो एलिमेंट छोड़ना पड़ेगा, ऊपर से दूसरा एलिमेंट छोड़ दो, कौन सा बोलो सर छः, इसके बाद में किसको लेना पड़ेगा पाँच, तो सत्रह पचे पचासी और गुने दस कर देंगे तो हो जाएगा सर आठ सौ पचास। और ये आखिरी एलिमेंट कौन सा बहादुर डी है, तो डी के लिए सबको मल्टीप्लाई कर लो, पच्चीस गुने पाँच कितना होगा एक सौ पच्चीस, और उस पर दस से गुना कर देंगे तो हो गया काम। हम बोले हाँ। अब जो भी बोला देख लेते हैं। सवाल बोला सर ए दो सौ बहत्तर अंक सी से ज्यादा प्राप्त किया है, हम बोले आओ हम देखते हैं हमारे हिसाब से कितना प्राप्त किया है। आओ ए सी से, तो सर इसका कंपेयर करो ना, ये अगर यहाँ पे देख लो ग्यारह सौ बाईस और ये आठ सौ पचास, डेढ़ सौ प्लस सौ, ढाई सौ प्लस बाईस, तो यार यहाँ पर भी तो दो सौ बहत्तर प्राप्त कर रहा है। हमारे रेशियो के हिसाब से भी ए सी से दो सौ बहत्तर अंक प्राप्त किया है, और ये भी बोला दो सौ बहत्तर, तो बाबू दो सौ बहत्तर का मान दो सौ बहत्तर, तो एक रेशियो का मान अगर एक हो गया तो यहाँ से सवाल में बोला क्या है, बोला सर बताओ ना तो बी कितना मार्क्स प्राप्त किया है, तो बी का मार्क्स जो एक हज़ार बीस है, यही आंसर हो जाएगा, क्योंकि एक का मान अगर बाबू एक है तो एक हज़ार बीस का मान एक हज़ार बीस ही हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा बाबू देख लो, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर। तो ध्यान रखिएगा मेंस के सवाल में इस तरह से बहुत सवाल पूछी जा सकती है, जिसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इस बहाने में आपको कॉन्सेप्ट पे फोकस करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे बहादुर देखते हैं क्या होगा। एक और सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, देख लेते हैं फटाफट से है क्या। देख कितने खूबसूरत सवाल है, जो परसेंटेज का सवाल है, बहुत चांस है कि यहां से सवाल आपको पूछा जाएगा। ठीक है चलो, बोला यदि y के एक चौथाई के 30 परसेंट का 2.5 गुना का मान x के आधे के 25 परसेंट के बराबर होगा। हम बोले इतना बोल दिया तो घबराना मत, लाइन बाय लाइन पढ़िएगा, इस सवाल की कोई औकात नहीं तुम्हारे सामने में, तुम सवाल से बहुत ऊपर हो, समझो, डरना मत। बस मैथ से जो डर गए वो घर गए, मैं फिर बोलता हूँ जो डर गए बहादुरों वो घर गए। तो पहले वाई के बारे में क्या बोला देखो सर, वाई के एक चौथाई, हम बोले अच्छा वाई का एक चौथाई, बहुत बढ़िया, का तीस परसेंट, हम बोले तीस परसेंट का मतलब तीस बटे कितना सौ का ढाई टू पॉइंट फाइव गुना, बेटा टू पॉइंट फाइव को पाँच बटे दो लिख लो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। देखो टू पॉइंट फाइव को हम क्या बोले पाँच बटे दो लिख लो, बात वही है। हम बोले बराबर होगा किसका सर, ये एक्स का आधा, हम बोले ये एक्स होगा, अच्छा इसको एक्स को छोटा लिख देता हूँ ना, ठीक है बात आ जाओ, एक्स को छोटा लिख देता हूँ, ठीक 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 <clears throat> देखो ठीक है सर, हम बोले ये एक्स का आधा का 25 परसेंट, पच्चीस बटे कितना हो जाएगा बहादुरों सौ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब हम देखते हैं कि क्या करना, बराबर कर दिया। अब जो कट्टम पिट्टी होगा मचा देंगे यार, आओ कट्टम पिट्टी मचा देंगे। सर सबसे पहले ना हम बोले क्या ये परसेंटेज से परसेंटेज लिपटा दो, ये दो से दो लिपटा दो। हम बोले अच्छा क्या करें, अब समझो, अब समझो, देखते रहना। सर ये पाँच से करा दो इसको पाँच बार में, हम बोले अच्छा खत्म। सर पाँच से करा दो इसको कितना बार में, छः बार में। अब दो से कराओ सर दो बार में, दो से करा दो तीन बार में। अब क्या करें, हम बोले इसको उधर भेज दो और वह एक्स को इधर लाओ, तो ये हो जाएगा वाई और ये हो जाएगा एक्स। समझो अगर ये एक्स उधर था इधर डिवाइड हो गया तो ये इधर उल्टा होगा, ये टू उधर चला जाएगा। हम बोले अच्छा, और ये एक्स जो है ना ये थ्री नीचे आ जाएगा। अब सवाल क्या बोला देखते हैं, तो वाई और एक्स का जब रेशियो आ गया तो सवाल कर ही क्या सकता है बहादुरों, अब तो सवाल बनना तय है।
सवाल बोला सर देखो एक्स वाई से कितना परसेंट अथवा अधिक या कम है, एक्स वाई से कितना परसेंट, साफ साफ बोला, साफ साफ देखो एक्स वाई से कितना परसेंट, बोले अधिक है, एक्स वाई से अधिक है सर, वो दो है तो ये तीन है, तो कितना अधिक है, तो सर ये एक अधिक है, तो ये एक अधिक किस पर है, तो सर ये दो पर है। देखो ना, तो ये नीचे दो रख लो बाबू और इंटू क्या कर दो, हंड्रेड कर दो। तो आप देख रहे हो हंड्रेड क्यों किए, परसेंटेज चाहिए ना इसीलिए। तो दो से जब इंटू करेंगे ना, सीधा सीधा डिवाइड कैंसिल करो इसको, तो सर पचास परसेंट बाबू मोर अधिक है, अधिक कम मत मार देना कोई, ठीक है। तो fifty percent more, option number D जो राइट आंसर। तो हो सके आपको भाषा के चक्कर में थोड़ा सा गलत करा सकता है, गलत मत करिएगा। और मेरा मैसेज वही रहेगा कि पहले एग्जाम हॉल में जाएंगे, आसान क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर हम बाद में देखेंगे क्या होने वाला, ठीक है। चलिए बहादुर अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, देखते हैं एक और खूबसूरत सवाल आ चुका है, बात करते हैं। देखिए क्या बोला, बोला Competition Community में लड़कियां जो है सो और लड़के जो है टेस्ट में पार्टिसिपेट किया, साफ साफ लिखा है। जो गर्ल्स जो आप शामिल हुई है ना एक एडिशन टेस्ट में Competition Community में, वो बॉयज से डबल है। हम बोले अच्छा रुक जाओ सर, ये बॉयज और गर्ल्स है ना, देखते रहना है, ये गर्ल्स बॉयज से डबल है। डबल है मतलब मान लेंगे दो सौ अगर लड़कियां होगी बहादुरों तो लड़के कितना होंगे, सौ होंगे। बात खत्म करें, हम बोले हाँ, देखते रहना बस, अच्छा सवाल। अब बोला बोला सर तीस परसेंट जो लड़कियां और पैंतालीस परसेंट लड़के एडमिशन ले चुके हैं, तो सवाल बोला सर कितने से लड़के हैं जो लड़की लड़के लड़कियां जो एडमिशन नहीं लिए हैं, एडमिशन नहीं लिए परसेंटेज पूछा तो डायरेक्ट तो तुम वही निकाल दो, जो पूछे बहादुरों वही निकाल दो। अब जो एडमिशन लिया उसको माइनस कर दो सीधा सीधा। अब मेरा सवाल पूछना, तीस परसेंट लड़कियां समझे, तीस परसेंट लड़कियां एडमिशन ली मतलब सत्तर परसेंट नहीं ली होगी, तो डायरेक्ट तुम सत्तर परसेंट निकाल दो ना। और मुझे पता है कि सत्तर परसेंट कितना हो जाएगा, देखो सर इसका दस परसेंट बीस गुने सात मतलब एक सौ चालीस लड़कियां एडमिशन नहीं ली। अब देखो लड़के कितना ले लिए सर, पैंतालीस परसेंट लड़के ले लिए, मतलब पचपन परसेंट लड़का अभी भी नहीं लिया बहादुरों, तो पचपन परसेंट निकाल दो। हम बोले हाँ निकालो, तो कितना हो जाएगा सर, पचपन होगा। यानी टोटल कितने ऐसे बच्चे हैं बहादुरों सर, टोटल एक सौ पंचानवे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने बहादुरों एडमिशन क्या किया सर, एडमिशन नहीं लिया। बोला सर नहीं मुझे परसेंटेज बताओ, परसेंटेज। हम बोले बता रहे रुक जाओ, लो परसेंटेज बता दूं। हम बोले हाँ सर, एक सौ पंचानवे ऐसे बच्चे जो नहीं लिया, आउट ऑफ टोटल बताओ कितना बच्चा था। हम बोले 200 प्लस 100 300 था। और इसको जब परसेंटेज में निकालेंगे इंटू सौ कर दीजिएगा, डबल जो निपटा दो, तीन से करा दो सर पैंसठ हो जाता है, है ना। पैंसठ परसेंट जो है सो ऐसे बच्चे थे जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया। और option number D is your right answer. उम्मीद करते हैं सवाल क्लियर रहा होगा। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ यूं रहा। अब ये सवाल आपको लग रहा हो सर ये बड़ा बेहतरीन सवाल है, बड़ा सवाल है, लेकिन घबराना नहीं है, ये बहुत कॉन्सेप्चुअल सवाल है बता दूं, और इस बार मेंस में सवाल आने का बहुत चांस है, फिर बता रहा हूं। ये परसेंटेज का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, इसलिए इसको थोड़ा शिद्दत से पढ़ लो और जो तरीका बता रहा हूं उसी तरीके से पढ़ लो, ज्यादा बेटर होगा।
बोला सर एक आदमी ना, एक आदमी अपनी मासिक जो भी सैलरी रहा होगा वो खाने पे, फूड पे कितने खर्च करते हैं, बीस परसेंट। अच्छा, जितने भी कमा रहा है उसका बीस परसेंट वो खाने पे खर्च कर रहा है, बहुत बढ़िया। आगे बोला सर देखो पच्चीस परसेंट ऑफ रिमेनिंग, हिंदी में देख लीजिएगा, शेष का पच्चीस परसेंट। यहीं पर बच्चे गलत करेंगे, ये रिमेनिंग वर्ड आप नहीं देखोगे आप गलत कर जाओगे। तो इस सवाल में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि देखिएगा कि रिमेनिंग कहां लिखा हुआ है, ये रिमेनिंग वर्ड पे फोकस करनी है। हम बोले अच्छा, तो बीस परसेंट खर्च करने में जो बच गया उसका पच्चीस परसेंट ये हाउस रेंट पे खर्च कर रहा है। और आगे फिर देखिए रिमेनिंग लिखा है क्या, देखते हैं सर, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट ऑफ रिमेनिंग, ये दोनों खर्च करने के बाद जो पैसा बच गया उसका, उस बचे हुए पैसे का तैंतीस एक बटे तीन कहां खर्च किया, इंटरटेनमेंट में खर्च किया। और आगे फिर लिखा दस परसेंट ऑफ रिमेनिंग, तीनों खर्च करने के बाद जो बच गया उसका दस परसेंट इंटरटेनमेंट में खर्च किया। अच्छा, इसके बाद क्या हुआ, हम बोले इसके बाद जानते हो सर नौ सौ रुपया वो ना इनकम टैक्स ही भर दिया, और उसके बावजूद बंदा ना तेईस सौ चालीस रुपया बचा लिया, नौ सौ का टैक्सो भरा और इतना पैसा बचा भी लिया। तो बोला सर बताओ ना कि इंटरटेनमेंट कितना खर्च किया है। लो शुरुआत करूं, शुरुआत करता हूं बहादुरों, ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है, शुरुआत करते हैं बहादुरों। देखो यहाँ पे हम शुरुआत कैसे करते हैं, देखो हम यहाँ पे मानते हैं कि इसका इनकम जो रहा होगा सर जी, उसका इनकम रहा होगा, इसका इनकम कितना रहा होगा हंड्रेड, हंड्रेड मान के हंड्रेड एक्स मान लेता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कुछ नंबर को है ना रेशियो साथ जोड़ने में आपको परेशानी नहीं हो। हम बोले ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सर, ये बीस परसेंट ना फूड पे खर्च किए, तो सौ एक्स का बीस परसेंट मतलब बीस एक्स कहाँ पे खर्च कर दिए, हम बोले फूड पे, शॉर्ट में एफ लिख दिया। अब भाई सब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ कितना बच गया सर। अब तो अस्सी एक्स बच गया। अब बेटा समझो बचा हुआ नहीं अस्सी का पच्चीस परसेंट कहाँ खर्च किया, तो ये अस्सी का जानते हैं सर पच्चीस परसेंट कितना होगा, हम बोले कितना होगा बीस एक्स होगा। तो सर ये फिर से बीस एक्स कहाँ पे खर्च किया, तो अरे सर ये तो हाउस रेंट पे खर्च किया, ये हाउस रेंट पे, समझे। हम बोले हाँ। तो बेटा अस्सी में से बीस तो खर्च ही कर दिया, तो सर अभी कितना बच गया होगा, हम बोले यार अभी भी साठ एक्स बचा है ना। हम बोले अच्छा ऐसा है, ठीक है। अब क्या बोला कि सर जो बच गया उसका तैंतीस से एक बटे तीन, तो तैंतीस से एक बटे तीन का मतलब एक बटे तीन तुम सब जानते हो, हम बोले हाँ जानते हैं। तो सर साठ का जब एक बटे तीन निकालेंगे ना फिर से बीस एक्स निकल जाएगा। सर एक बटे तीन कहाँ से आया, हम बोले अरे तैंतीस से एक बटे तीन का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे तीन ही होता है, और ये कहाँ से इंटरटेनमेंट पे, इंटरटेनमेंट पे खर्च किया। तो अब सर क्या बचेगा, हम बोले अब बच गया कितना हो गया चालीस, लेकिन चालीस एक्स में फिर से दस परसेंट वो कहाँ खर्च किया, ट्रेवलिंग में। अरे सर चालीस का दस परसेंट तो कितना हो जाएगा, हम बोले चार होगा, तो चार एक्स ट्रेवलिंग में खर्च कर दिया, तो फाइनली कितना बचाया हो सर, वो फाइनली बचाया कितना छत्तीस एक्स। लेकिन रुक जाओ रुक जाओ बहादुरों रुक जाओ, ठीक है रुक जाओ। अब जो छत्तीस एक्स बचा उसी में से ना वो क्या करेगा, उसी में क्या देगा बहादुरों वो सर वो टैक्स भरेगा, उसी में क्या करेगा वो टैक्स भरेगा, समझ लो इस बात को। हम बोले अच्छा, तो इसी में वो क्या कर लेगा, छत्तीस एक्स में वो क्या कर लेगा, टैक्स को भर देगा, ठीक है। हम बोले अच्छा इसी में से, हम बोले कोई दिक्कत नहीं है। अब देखते रहना सवाल को। हम बोले टोटल खर्च को टोटल खर्च के बराबर कर दो ना, कोई तकलीफ की बात तुम्हें होना ही नहीं चाहिए। हम बोले हाँ ये भी तो सही बोल रहा है। हम बोले हाँ आओ चेक करें।
हम बोले सर मुझे बताओ, हम बोले क्या छत्तीस एक्स में, हम बोले हाँ <clears throat> एक लाइन में सॉल्व करो। हम बोले छत्तीस एक्स तो था तुम्हारे पास, इसमें से तुम लोग क्या कर दिए हो, नौ सौ रुपया साफ साफ लिखा है आफ्टर that ही पे, है ना, तो नौ सौ रुपया तुम क्या कर दिए, टैक्स भर दिए। हम बोले अच्छा ठीक है, तो सर इसी में से छत्तीस एक्स में से तुम नौ सौ रुपया क्या कर दिए हो, टैक्स भर दिए हो। हाँ, अब टैक्स भरने के बाद जो इतना बच गया, देखो ना, टैक्स भरने के बाद जो है ये क्या हो गया तुम्हारा, फाइनल सेविंग्स हो गया, नहीं हो गया? हम बोले हो गया। देख ध्यान से देखना, छत्तीस एक्स पैसा था, नौ सौ रुपया आपने क्या किया, टैक्स को भर दिया है। हम बोले भर दिया, और टैक्स भरने के बाद जो फाइनली इतना बच गया, हम बोले हाँ। सवाल बोला सर इतना तो नहीं बच रहा, हम बोले कितना बच रहा है टैक्स भरने के बाद, हम बोले इतना। सवाल बोला नहीं सर हमारा जो बच रहा है तेईस सौ कितना बच रहा है, चालीस बच रहा है। तो आप कुछ नहीं करते सर, यहाँ पे देखो छत्तीस एक्स का मान आप सीधा सीधा इसमें नौ सौ जोड़ दो, जैसे बादरों नौ सौ इसमें जोड़ेंगे तो होगा क्या, हम बोले क्या होगा तुम बताओ मुझे। अरे सर कुछ नहीं होगा इसमें, जैसे हम नौ सौ को इसमें जोड़ देंगे ना तो हो जाएगा कितना सर, ये बत्तीस सौ हो जाएगा, बत्तीस सौ कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, ठीक है। हम बोले बहुत बढ़िया। और बोला था सर हमको छत्तीस एक्स का मान नहीं चाहिए, हमको चाहिए इंटरटेनमेंट में, इंटरटेनमेंट में कितना खर्च हो गया बीस एक्स, तो बीस एक्स का मान निकाल देंगे, देख लो फटाफट से, ठीक है। तो सर यहाँ से मुझे बताओ, हम बोले क्या एक्स का मान कितना होगा सर, बत्तीस सौ चालीस बटे कितना हो जाएगा छत्तीस, लेकिन हमको ये एक्स नहीं चाहिए, हमको ये एक्स का मान निकला, हमको सर बीस एक्स चाहिए, बीस एक्स। तो बीस एक्स के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक्स का तो मान निकल जाएगा, हमको अब क्या करना होगा, बीस से गुना करना होगा। जगह थोड़ा कम बच रहा है, इससे मैं देख रहा हूँ जगह कहाँ बचाऊँ ना, तो सर यहीं से निकाल दूं क्या, हम बोले हाँ। तो बीस एक्स के लिए क्या करते हैं समझ लो, बीस एक्स के लिए जगह थोड़ा कम है, समझ जाना तुम लोग ना। सर ये बत्तीस सौ चालीस डिवाइड बाई कितना होगा छत्तीस और गुना क्या हो जाएगा हमारा बीस। तो सर बीस से कैसे कटाऊंगा, अच्छा रुक जाओ, थोड़ा कटाने में दिक्कत जा रहा है ना, जगह कम बच रहा है। सर चार से पाँच बार कटा दो, चार से कटा दो नौ बार में, नौ से कटा दो, हम बोले क्या नौ तिया सत्ताईस और नौ छः का कितना बचेगा बेटा चौवन और जीरो। तो सर छत्तीस गुने पाँच कर दोगे, हम बोले हाँ कर देंगे। तो देखो जीरो हो जाएगा, छप्पन से तीस का बादरों जीरो का क्या ना, फिर कैरी कितना हो गया तीन, और यहाँ पे देख लो पाँच तिया पंद्रह और तीन कितना हो गया बादरों अट्ठारह हो गया। तो सर आप देख सकते हैं अठारह सौ रुपया जो है सो कहाँ खर्च किया इन्होंने, इंटरटेनमेंट पे खर्च किया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा बहादुरों, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। तो बहुत अच्छा सवाल था, इस लेवल के सवाल मेन से बहुत चांस से बनेगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे कुछ यूं रहेगा। अब ये सवाल का लेवल देखिएगा, बहुत खूबसूरत है, खूबसूरत तरीके से बनाते भी हैं। बोला सर देखो, हम बोले क्या, बोला टोटल जो मेल, देखो टोटल जो नंबर ऑफ जो मेल और फीमेल एक्स बिलासपुर में वो सत्तर हजार है, यानी कि मेल और फीमेल मिला दिया जाए बिलासपुर में सत्तर हजार है। हम बोले बहुत बढ़िया। बोला सर मेल के जो बढ़ रहे हैं ना वो छः परसेंट से बढ़ रहे हैं और फीमेल की जो जनसंख्या बढ़ रही है वो चार परसेंट से बढ़ रही है, और मेल और फीमेल टोटल की बात करें तो सर एक साल के बाद ये बढ़कर कितना तिहत्तर हजार पाँच सौ बीस हो गया। तो सर बता सकते हो क्या डिफरेंस क्या होगा मेल और फीमेल में इस टाउन में बिगिनिंग में? हम बोले बहुत बढ़िया। ऐसे सवालों के लिए आप अलग से कुछ मत करना, इसमें एलिगेशन मिक्सचर भी लगा सकते हैं, लेकिन एलिगेशन मिक्सचर से हट करके ऊपर उठ करके एक नया तरीका बता रहा हूं। चलो देखिए यहाँ पे सत्तर हजार देखते रहिएगा बाद में क्या तरीका बता रहा हूँ। सत्तर हजार हम बोले यहाँ पे ध्यान समझना, यहां पर हो जाएंगे, मान लो कि ये हो जाएंगे तुम्हारी फीमेल, है ना, ये ये फीमेल हो जाएंगे और इसको तुम मेल मान लो। फीमेल बढ़ रही है चार परसेंट से, बढ़ने दो, और मेल बढ़ रहा है छह परसेंट से। क्या हम छह परसेंट को चार परसेंट प्लस दो परसेंट कर सकते हैं? आप बोलो क्यों नहीं कर सकता सर, है तो छह परसेंट ही ना, तो हम चार परसेंट प्लस दो परसेंट बहादुरों अलग से लिख लिए, कोई दिक्कत नहीं। अब मेरा सवाल है कि मान लो ये दो परसेंट है ही नहीं, अगर ये मेल और फीमेल दोनों चार परसेंट से बढ़ता बहादुरों तो क्या होता है, ये टोटल जनसंख्या एक साल के बाद कितना बढ़ जाता? अरे सर बड़ा आसान है, बोले क्यों, किसी भी नंबर का एक परसेंट निकालने के लिए सर दो के बाद पॉइंट चिपका देंगे तो एक परसेंट का मान हो जाएगा सात सौ, अगर चार परसेंट का मान निकालेंगे तो हो जाएगा कितना अट्ठाईस सौ। आने की ये बात यह हुआ कि अगर मेल और फीमेल दोनों का दोनों चार ही परसेंट से बढ़ता जनसंख्या तो बेटा अट्ठाईस सौ बढ़ना चाहिए, लेकिन हकीकत में कितना बढ़ा बताऊं क्या? हाँ कितना? अरे सर तिहत्तर हजार अगर बात करें पाँच सौ बीस में से अगर आप सत्तर हजार को माइनस करोगे ना सर, तो हम बोले हाँ, तो सर पैंतीस सौ बीस बढ़ गया। लेकिन सर यहां पर चार परसेंट से बढ़ता तो अट्ठाईस सौ बढ़ता। इसका मतलब अट्ठाईस सौ अगर इसे माइनस कर दोगे, साफ साफ दिख रहा है कि सर अगर इस पर अट्ठाईस सौ माइनस कर दिया जाए तो आप बोल सकते हो सर सात सौ बीस जो है सो एक्स्ट्रा बढ़ गया। ये एक्स्ट्रा कहां से आया Mithun Sir ये बता दो। हम बोले ये दो परसेंट जो तुम एक्स्ट्रा लिखे हो ना, वही दो परसेंट का मान यानी मेल का सात सौ बीस होगा, क्योंकि अगर चार परसेंट मेल फीमेल दोनों बढ़ता तो अट्ठाईस सौ बढ़ना चाहिए, लेकिन ओवरऑल कितना बढ़ गया पैंतीस सौ बीस, यानी सात सौ बीस जो एक्स्ट्रा बढ़ गया वो दो परसेंट एक्स्ट्रा के कारण हो गया। तो आप यहाँ पे बोल सकते हो कि सर ये मेल का दो परसेंट एक्स्ट्रा का मान ये एक्स्ट्रा जो है सो सात सौ बीस के बराबर है, यानी कि मेल का एक परसेंट का मान बता दोगे? हाँ सर एक परसेंट का मेल का मान बता देंगे सर कितना हो जाएगा छत्तीस दूनी बहत्तर मतलब तीन सौ साठ। क्या मेल का हंड्रेड परसेंट मान बता दोगे? हाँ सर मेल का हंड्रेड परसेंट के लिए दो जीरो चिपका दो, जिससे दो जीरो चिपका दो कितना हो जाएगा छत्तीस हज़ार। तो अब यहाँ बोल सकते हो सत्तर हज़ार में छत्तीस हज़ार तो क्या थी बोलो मेल, तो बाकी जो चौंतीस हज़ार बच गए होंगे सर वो फीमेल होंगे। और मेल और फीमेल का जो डिफरेंस है बाद में देख लो सर, छत्तीस और चौंतीस हज़ार का डिफरेंस होता है दो हज़ार, तो सर इसका डिफरेंस निकाला जाए तो दो हज़ार होगा, देख लो। तो बिना हम कुछ कैलकुलेट के बाद हम सीधा सीधा दो हज़ार आंसर मार देंगे। ऑप्शन नंबर देखिएगा ए जो राइट आंसर। कितनी खूबसूरत लाजवाब तरीका है जिसको आपको सीखना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल ये आ गया। कितनी बेहतरीन कितनी लाजवाब सवाल है, ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, एक बार सवाल पढ़ ली ध्यान से। दो बंदा है, वो कुछ कमाई कर रहा है, कुछ बचत कर रहा है बहादुरों, कुछ सेविंग्स जो भी है देख लेते हैं। बड़े सवाल देखकर घबराइएगा मत, आप लोग यही बात सी सेट में करके गलतियां कर गए थे। सवाल उतना डिफिकल्ट नहीं था क्योंकि सी सेट का सॉल्यूशन भी मैंने आपको दिया था बहुत जल्द, है ना। चलिए शुरुआत करते हैं। इस तरह खूबसूरत सवालों को सॉल्व करने का सबसे लाजवाब जो तरीका होगा उस पर हम चर्चा करना चाहेंगे।
बोला सर एक अरुण बंदा है, एक यहाँ पे दीपक है, इन दोनों का आय यानी इनकम यानी कमाई जो है वो रेशियो में दिया है, कमाई नहीं दिया है। हमें रेशियो देखकर ना अंदर से कुछ कुछ होने लग जाता है। ये रेशियो मैंने देखा सात अनुपात नौ, तो हम अपने मन से मान लिए बेटा ये सात सौ कमा रहा है, ये नौ सौ। अरे भैया अपने मन से सवाल को मानोगे ना वो सवाल आसान हो जाता है, वो अपने तरफ मोड़ लो ना यार। वो रेशियो पे डबल जीरो चिपकाना, ट्रिपल जीरो चिपकाना, एक एक जीरो चिपकाना, ये कौन रोक रहा है आपको और क्यों रोकेगा? चलिए तो मान लिए कि अरुण सात सौ कमा रहा है, दीपक नौ सौ। बोला सर ये दोनों अपनी आय का क्रमशः बीस और चालीस परसेंट बचत करता है। आइए सर ये तो इसकी इनकम था सर, आई से इनकम, अब बचत को सेविंग्स को एस से दिखा रहा हूं, समझ जाना बेटा, है ना, सेविंग्स। तो ये अरुण कितना बचाया सर? अरे सर ये अरुण जो है ना, अरुण जो है सर होशियार है, बीस परसेंट बचा रहा है सर। ये साढ़े सात सौ का बीस परसेंट तो एक सौ चालीस होता है, मतलब एक सौ चालीस बचा रहा है। अरे भैया इसका बीस परसेंट निकाल दिया हूँ, देख लो अब, अब ये मत बोलना सर डायरेक्ट कैसे लिख दिए। ये चालीस परसेंट, चालीस परसेंट का मतलब नौ सौ साठ रुपया क्या किया सर, इसकी क्या होगी, सेविंग्स होगी। अब समझना ध्यान से, उसमें से लिखा क्या देखो, अरुण अपनी बचत का एक बटे दो जो है सो पीपीएफ एक फंड होता है, है ना, एक आपको जिसने भी खाता होगा बैंक में समझते पीपीएफ फंड होता है, उसमें है ना आपको टैक्स नहीं देना पड़ता, ध्यान रखना आपको ना, बिना टैक्स फ्री होता है उसमें सेविंग्स, ठीक है। तो सर ये पीपीएफ में जमा कर रहा है, सेविंग्स का पीपीएफ में कौन कौन जमा किया एक बार देखूं, हम बोले हाँ एक बटे हाफ, तो सर एक सौ चालीस तो बचा रहा था, इसका आधा कितना हो गया सत्तर, मतलब अरुण जो है सो पीपीएफ में सत्तर रुपया ले जाकर के डाल दिया। अब इसका देख लो, इसका इसका दीपक का, दीपक जानते हो सात बटे नौ। अच्छा बेटा ए तीन सौ साठ का सात बटे नौ तुम निकालोगे, नौ चौका छत्तीस, सात से अट्ठाईस, मतलब सर दो सौ अस्सी रुपया इन्होंने पीपीएफ में डाला। अब सवाल बड़ा सर दोनों मिला करके जानते हो पीपीएफ में कितना डाला, हम बोले कितना डाला जी सर सत्रह हजार पाँच सौ। बोले नहीं गलत, हमारे हिसाब से उतना नहीं है। हम बोले कितना है, हम बोले हमारे हिसाब से सर तो देखो ये सत्तर रुपया डाला और ये दो सौ अस्सी रुपया, यानी टोटल जो पीपीएफ में डाला गया ना उस तीन सौ पचास है। वो सवाल बने नहीं सर तीन सौ पचास नहीं है, हम बोले कितना है सत्रह हजार पाँच सौ। तो हमारा बेटा जानते हो तीन सौ पचास का मान इसके बराबर एक जीरो से एक जीरो कटा देना, इसको पैंतीस से करा देना पाँच पचास बार में, यानी एक का मान जब पचास आ जाएगा तो बोला सर बताओ ना दीपक का सैलरी कितना था, हम बोले दीपक का सैलरी नौ सौ था, तो बादरों नौ सौ से क्या करना है मल्टीप्लाई करना पचास को, तो सर ये नौ सौ गुने पचास का मतलब बादरों कितना होगा नौ पच्चीस पैंतालीस पर आपको तीन जीरो चिपका देना है, ठीक है। तो दीपक का जो सैलरी रहा होगा पैंतालीस हजार होगा, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। तो ये डिफिकल्ट सवाल भले हो सकता है लेकिन हम आसानी से अप्रोच सही रखेंगे तो खत्म हो गया सवाल। चलिए कुछ और सवाल खूबसूरत है जहां पे आपको उम्मीद करते हैं कि मजा आने वाला है। ये सवाल पढ़िएगा, कितनी बेहतरीन सवाल है, कितना लाजवाब सवाल है। आइए मेंस के लिए इंपॉर्टेंट सवाल बन रहा है, देखिए बात करते हैं।
आराम से पढ़िएगा। जैसे आप लोग कभी मॉक टेस्ट देने आते हैं कभी, तो उस पर हम एक सवाल फ्रेम किए, ये मॉक टेस्ट पर सवाल फ्रेम किए ताकि आपको एहसास हो कि हाँ सर हमारी रियल लाइफ की समस्या ही मैथमेटिक्स का एक समस्या है, जिसको हम लोग अगर उस नज़र से देखें, रियल लाइफ समस्या की नज़र से देखें तो मैथ आसान लगेगा। इसको आप मैथमेटिक्स के क्वेश्चन के तौर पर देखेंगे डिफिकल्ट लगेगा, और हम चाहते भी नहीं कि वैसे देखें आप लोग। बोला सर मैथमेटिक्स का एक टेस्ट था, इसमें पचहत्तर क्वेश्चन था। हम बोले अच्छा, टोटल बहादुरों मैथमेटिक्स का टेस्ट में कितने क्वेश्चन थे? पचहत्तर क्वेश्चन। बहुत बढ़िया। ये पचहत्तर में से देखो किसका किसका कौन सा सेक्शन था। बोला सर अर्थमेटिक का, ये अर्थमेटिक का जो सब है सेक्शन था बेटा, इसमें दस क्वेश्चन थे। हम बोले अर्थमेटिक के कितने क्वेश्चन थे? दस। अब सवाल बोला सर अलजेब्रा का जो सेक्शन है ना बेटा, अलजेब्रा का जो सेक्शन है ना, वहां पर तीस क्वेश्चन पूछा गया था। हम बोले बहुत शानदार जबरदस्त है ना। बोला सर इसमें एक और सेक्शन था। हम बोले क्या? ज्योमेट्री, यानी जो है ज्यामिति का जो सेक्शन था सर वो तो पैंतीस क्वेश्चन था, तो हो तो गया टोटल पचहत्तर क्वेश्चन। अब इतने क्वेश्चन आपके मॉक में थे, लेकिन आपने कितना सॉल्व किया, ये भी तो एक मुद्दा है ना। आओ बात करते हैं सर, आपने हमने सॉल्व क्या किया? हम बोले देखो बताओ तुम कितना सॉल्व किया। आइए बात सॉल्यूशन, आपका जो सॉल्यूशन रहा है कुछ ऐसा रहा है। हम बोले क्या सर, ये अर्थमेटिक का ना सत्तर परसेंट क्वेश्चन, हम बोले सत्तर परसेंट दस का मतलब सात क्वेश्चन तुमने सॉल्व किया, दस में से सात क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया अर्थमेटिक का। सर अलजेब्रा का मात्र चालीस परसेंट क्वेश्चन सॉल्व कर पाए, तो चालीस परसेंट का मतलब इसका दस परसेंट क्या होगा? तीन, क्योंकि किसी भी नंबर को दस परसेंट निकालने के लिए एक की बात पॉइंट चिपका देंगे, तो सर तीन चौका ये बारह क्वेश्चन हो जाएगा। बहुत बढ़िया, ठीक है, बारह क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे देखा जाए, ठीक है, आओ यहाँ पर देखा जाए सर साठ परसेंट, सर साठ परसेंट का मतलब क्या होगा? हम बोले सत्या इक्कीस क्वेश्चन यहाँ से आपने सॉल्व कर लिया, बहुत बढ़िया बेटा, है ना। आओ तो टोटल क्वेश्चन की हम बात करें तो टोटल जो आपने क्वेश्चन सॉल्व किया कितना किया? चालीस क्वेश्चन। आपने टेस्ट में कितना क्वेश्चन सॉल्व किया बेटा? चालीस क्वेश्चन। सवाल बोला नहीं सर इसमें पास होने के लिए बेटा, पास होने के लिए जो है सो आप देखिएगा सर साठ परसेंट लाना पड़ेगा, साठ परसेंट। हम बोले अच्छा साठ परसेंट लाना पड़ेगा, किसका साठ परसेंट? तो सर टोटल जो पचहत्तर क्वेश्चन था इसका साठ परसेंट अगर हम निकालते हैं ना सर, तो ये तो हो जाएगा पैंतालीस क्वेश्चन, यानी कि आपको पास होने के लिए पैंतालीस क्वेश्चन सही करना था। आपने कितना सॉल्व किया सर? चालीस। तो सर और कितने क्वेश्चन की जरूरत पड़ेगी पास होने के लिए? सर और पांच क्वेश्चन सॉल्व हो जाता ना तो हम पास कर जाएंगे। तो देख लो, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी। तो वही पूछा था कि सर और कितने क्वेश्चन आपको सॉल्व करना पड़ेगा पास होने के लिए, क्योंकि चालीस आपने सही किया, पैंतालीस सही, तो पांच क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं खेल खेल में सवाल का जवाब आपको मैंने दे दिया। अब हम एक इलेक्शंस के सवाल कर रहे हैं। इलेक्शन के सवाल अब थोड़े डिफरेंट सवाल है, ये सवाल बहुत हट करके है। हम चाहते हैं कि इस तरह सवाल जरूर किए, क्योंकि इस बार इलेक्शन से चुनाव है तो चुनाव पे सवाल वो फ्रेम करेगा, इस बात का ध्यान रखना। जो चीजें आपके रियल लाइफ में इस्तेमाल सबसे ज्यादा होती है, और आप जब मान लीजिए जब अधिकारी बन करके जाएंगे बहादुरों, तो याद रखिएगा चुनाव कराना आपकी जिम्मेदारी होगी, क्योंकि आपके कंधे पर वर्दी होगी। तो चुनाव की समीकरण आपको समझ में आनी चाहिए, ये सवाल आपसे बननी चाहिए, ठीक है। और मजा भी है भाई, वर्दी पहनकर निकलने का अलग ही मजा है, ठीक है, समझो इस बात को। तो तुम वर्दी के लिए पढ़ाई करो, वर्दी के लिए, समझा कि नहीं? दिन रात मेहनत करो, कोई हेल्प चाहिए हम लोग से बताओ, है ना, ऑफिस मिलने आ जाओ, कोई दिक्कत है, डाउट चार पांच हो जाए, कहीं नहीं बन रहा, आ जाना फटाफट उठ करके, ठीक है। चलो क्या है दो कैंडिडेट चुनाव में, देखो दो बंदा है, ठीक है भाई, देखो एक ए है कैंडिडेट, एक कैंडिडेट का नाम क्या है बेटा, देखो बी। कितना खतरनाक सवाल है, कितना बेहतरीन सवाल है, कितना लाजवाब सवाल है। बहादुर एक बात बताओ ना, बोला देखो सर है ना, दो व्यक्ति है ए और बी, अब जितने टोटल जो है सब मतदाता थे उसमें से तीन बटे पांच लोगों ने क्या बोला कि भैया ए से वादा किया कि हम तुमको वोट देंगे। लिखा है ना कि तीन बटे पांच मतदाताओं ने ए को वोट देने का वादा किया, तो यहीं से तुम्हारा सवाल मानने का शुरुआत, सवाल कितना आसान होगा वो इसी लाइन से डिसाइड हो गया। इसका मतलब समझे, टोटल वाले नीचे वाले को टोटल बोलते हैं। अगर टोटल पांच लोग होंगे जिसमें से तीन लोगों ने बोला भैया ए को वोट देंगे, तो स्वाभाविक है दो लोगों ने किसको दिया होगा, बी को। तो तुम तीन और दो मत मानो, पांच मत मत मानो, तुम सौ में मान लो कि मान लो टोटल पांच सौ लोग था, अगर उसमें से तीन सौ लोगों ने अगर ए को वोट देने का वादा किया बेटा, तो दो सौ वोट किसको किसको पड़ेगा, दो सौ लोगों ने किसको वोट देगा, बी को। दो ही तो लोग हैं। हमने सवाल को आसान करने के लिए ऐसा अप्रोच डील किया और आपको भी ऐसा करना चाहिए, ठीक है, कर लिए। आओ बेटा आगे बढ़े, आओ आगे बढ़ते। अब क्या हुआ, बोला सर इलेक्शन के दिन तो कुछ और ही होता है, आपको पता है, किसी से पैसा ले लो, किसी खा लो, लेकिन इलेक्शन के दिन तो अपना ही मन चलता है, है ना। चलो वही हुआ, बोला सर इलेक्शन के दिन क्या हुआ, तीस परसेंट जो वोटर थे ना बेटा, जो ए को वोट देने का वादा किया था वो अपने वादे से मुकर गए। अरे तीस परसेंट जो वोट वाले ने बोला था ए को वोट दूंगा, जितना लोगों ने ए को वादा किया था उसका तीस परसेंट तो वोट देने मुकर गया। अरे मुकर जाने का मतलब अगर ए से मुकरेगा तो बी में जाके टपका देगा, और बी वाला अगर मुकर जाएगा ए में टपका देगा, और क्या करेगा। ये बात कॉमन सेंस समझना नहीं है ना, क्योंकि सवाल डिफिकल्ट है, कुछ बोला नहीं है, इस वजह से आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगर ए से वादा मुकरेगा तो बी में जाके वोट दे देगा, बी वाला अगर पलट जाएगा तो ए में जाके डाल देगा, ये बात समझना पड़ेगा हम लोग, ठीक है। आप समझो सर इसका तीस परसेंट, हम बोले इसका तीस परसेंट वो समझ रहा, हम बोले हाँ। इसका तीस परसेंट का मतलब देख लो बेटा, इसका तीस परसेंट का मतलब होता है नब्बे, इसका तीस परसेंट का मतलब होता है नब्बे, मतलब नब्बे वोट लोग इसको इसको वोट डाल दिया, यानी कि यहाँ से नब्बे लोग वोट कम हो जाएगा, ठीक है, हाँ ठीक है। अब वो क्या हुआ, अब वोट के दिन पचास परसेंट बी का भी लोग मुकर गए वादे से। लो बी को जितने लोगों ने बोला था वोट देंगे नहीं दिया, वादा से मुकर गया। ए तो दो सौ लोगों ने बोला था, तो दो सौ लोगों ने वोट बोला था, पचास परसेंट तो मुकर ही गया, तो इसका पचास परसेंट मुकर गया, मतलब समझ लो बेटा, है ना। तो सर दो सौ का पचास परसेंट मतलब सौ लोग क्या किया, इसको आके वोट दे दिया होगा, है ना, प्लस सौ कर दो, यानी कि यहाँ पे माइनस सौ करना पड़ेगा। जितना लोगों ने यहाँ छोड़कर गया, दो सौ लोगों ने वादा किया था सौ, पचास परसेंट मतलब सौ लोग छोड़ दिए, यानी सौ इधर आ गया। तो ओवरऑल क्या हुआ सर, नब्बे लोग छोड़कर गया लेकिन सौ लोग वापस आ गया, तो ओवरऑल दस लोग ज्यादा वोट दिया, किसको, ए को, यानी ए को तीन सौ लोगों ने वोट देने वाला था, लेकिन अब दस लोग ज्यादा, दस लोग क्यों, नब्बे छोड़कर गया सौ आ गया, मतलब दस एक्स्ट्रा आ गया कि नहीं। तो ए को ओवरऑल कितने लोगों ने वोट दिया, तीन सौ दस लोगों ने। और यहाँ पर वही बात है, नब्बे लोग आया लेकिन सौ लोग चला गया, मतलब ओवरऑल दस लोग इसको नुकसान झेल गया, मतलब नुकसान चला गया। तो ये ओवरऑल कितने वोट दिया इसको सर, एक सौ नब्बे वोट इसको पड़ा। अब सवाल क्या बोला, हम बोले क्या कि सर जानते हो ए ने चुनाव जीत गया कितना वोट से, उन्नीस हजार दो से। हम बोले नहीं, हमारे हिसाब से सर इसको 310 मिला और इसको मिला कितना बोलो 190, तो हमारे हिसाब से जो वोट जीता है ऐसा है सर वो 120 वोट से जीता, देख लो। हमारे हिसाब 310 में अगर 190 घटाओगे बहादुरों 120 होगा, तो हमारे हिसाब से 120 वोट से चुनाव जीत गया, लेकिन बोला नहीं सर 120 से नहीं, इसका मान है 19,200। तो यहीं से मैं आपको सॉल्व कर रहा हूँ, देख लो हमारा 120 का मान इसके 19,200। ये चुनाव का थोड़ा अलग सवाल था, ध्यान रखना। जीरो जीरो कटा दो बेटा, एक का मान निकालो, हम बोले हाँ बारह का बारह हो जाएगा, बरछक बहत्तर, ठीक है, हम्म, और ये जीरो, एक का मान 160। सवाल क्या पूछा था, बोला टोटल वोटर्स कितने थे, हम बोले 500 थे। देखो ना बेटा, ए 300 प्लस 200 टोटल 500 माने थे, तो 500 का मान क्या होगा देख लो, तो सर 500 सौ है ना, सोलह पंचे अस्सी हो जाएगा खत्म, ठीक है। तो सोलह पंचे अस्सी पर आपको तीन जीरो और चिपका देना, तो टोटल देख लो बेटा अस्सी हज़ार वोटर्स थे। ऑप्शन नंबर कहाँ है, option number option number D जो राइट आंसर। तो ये भी एक बहुत खूबसूरत सवाल था, उम्मीद करते हैं बाद में बात क्लियर रहा होगा, ठीक है। तो अब चलिएगा एक और सवाल यहाँ पे देख रहे हैं, ये आखिरी सवाल होगा, ताकि हम लगना चाहिए कि हम परसेंटेज का अगर हमने 10-15 सवाल उठाए हैं तो आपको मेंस लेवल का सवाल मिल रहा है। अगला टॉपिक पर हम प्रॉफिट लॉस पढ़ाएंगे, ध्यान देना। ये कितना खूबसूरत सवाल है यार, ये बिलासपुर पर एक हम सवाल फ्रेम किए हैं, एक बिलासपुर पर जब सवाल फ्रेम किए तो मजा आ जाएगा, देख लो एक बार। बिलासपुर में तीन जगह ले लिया हूं, है ना, ये रामदास नगर, राजकिशोर नगर और सरकंडा, ठीक है भाई। ये बिलासपुर में एक जगह है, तीन, ठीक है। जो बच्चा बिलासपुर के बाहर की वीडियो देख रहे हैं, बिलासपुर आना, तुमको हम घुमाने ले चलेंगे, ठीक है। और सिलेक्शन अगर होगा तो पार्टी भी दे दूंगा, समझ में आया कि नहीं। तुम बस वर्दी लेकर आओ, मैं तुम्हें पार्टी दूंगा। तुम बिलासपुर के जिस होटल में बोलोगे ना वहां ले जाकर तुमको हम पार्टी देंगे, बट तुम पहले रिजल्ट दो, ठीक है, ध्यान रखना। ये रामदास नगर कौन पूछता है तुमको, हम जहां बोलेगा हो सके मूवी भी तुमको दिखा दें, लेकिन वर्दी क्यों है ना, वर, वर्दी पहले लो तब, ऐसे नहीं, ये गलत हो जाएगा फिर। ये राजकिशोर नगर, हम बोले हाँ ठीक है। अब अगर होगा कौन है, सरकंडा है बेटा, सरकंडा है, ठीक है, चलो ठीक है, पूरा पूरा नहीं लिखा, समझ जाना। वहां का जो पॉपुलेशन है ना वो रेशियो में दिया है, वो रेशियो में देखकर हमारे मन में खलबली मच जाता है कि हम सौ में मान लेंगे। तो ये नौ अनुपात आठ अनुपात दिया, हम इसको मानेंगे नौ सौ। सवाल आसान करने का यही तो तरीका है, ठीक है। ये नौ सौ आठ सौ और बहादुरों ये कितना हो जाएगा तुम्हारा, तीन सौ हो जाएगा, ठीक है। अब रामदास नगर में क्या हुआ, रामदास नगर में क्या हुआ समझो, अस्सी परसेंट लोग जो है ना लिटरेट हैं, पढ़े लिखे हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा, तो लिटरेट जितना है, सवाल पूछा क्या था कि बिलासपुर में लिटरेसी रेट क्या है, तो लिटरेट पूछा तो लिटरेट ही निकालो, रुक जाओ, बोले ठीक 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 ठीक। तो यहाँ पे कितने लोग लिटरेट हैं, एक बार हम लिटरेट निकालते हैं, इलिटरेट देगा तो उसको पलट लेंगे, ठीक है भाई, चलो ठीक है ठीक है ठीक है। लिटरेट यहाँ पे शॉर्ट में लिख दिया, समझ जाना तुमको, ठीक है। लिटरेट कितना है वो निकाल रहे हैं सर, ये अस्सी परसेंट, हम बोले इसका अस्सी परसेंट समझ रहा है, हम बोले हाँ ठीक है। आठ नौ बहत्तर मतलब सात सौ बीस लोग यहाँ पे क्या लिटरेट हैं, पढ़े लिखे हैं। अब ये राजकिशोर नगर की बात पहले समझो ध्यान से। बोला सर यहाँ पे देख लो, बोले क्या राजकिशोर नगर में क्या हुआ कि तीस परसेंट लोग जो है ना अनपढ़ है, इलिटरेट हैं। हम बोले अच्छा ऐसा है, हम बोले हाँ।
तो सर तीस परसेंट अगर अगर पढ़े लिखे अगर नहीं है तो सत्तर परसेंट तो पढ़े लिखे होंगे, तो हम सीधा सीधा सत्तर परसेंट क्यों नहीं निकाल रहे हो, सीधा सीधा सत्तर परसेंट निकाल दो। हम बोले ठीक है भैया, तो सर आठ से कितना होगा छप्पन, मतलब पाँच सौ साठ, ठीक है भैया। अब चलो, अब यहाँ पर नब्बे परसेंट सरकंडा में पढ़े लिखे लोग हैं, नब्बे परसेंट। हालांकि तुम नब्बे अस्सी और तीस भी मानता तो कोई बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो सर ये नब्बे परसेंट मतलब दो सौ सत्तर हो गए। हम बोले हाँ। तो बोला कि बिलासपुर का साक्षरता दर क्या है, तो हम बोले टोटल पहले देख लो कितने लोग पढ़े लिखे हैं, सीधा सीधा मामला निपटा देंगे। तो यहाँ से लिटरेसी रेट हम निकाल देंगे फटाफट से, ठीक है। ये लिटरेसी जो है ना, ये लिटरेसी जो परसेंट है ना, हम निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे देख लो, टोटल जोड़ दो। हम बोले कैसे, सात सौ सात चौदह सौ हो गया, हम बोले हाँ। और यहाँ पे सात सौ तेरह और दो कितना हो गया पंद्रह, तो चौदह सौ प्लस डेढ़ सौ मतलब पंद्रह सौ पचास। टोटल पंद्रह सौ पचास लोग हुए पढ़े लिखे। कितने में से, ये इंपॉर्टेंट है। तो सर टोटल को जोड़ो ना, हाँ यहाँ पे देखो सर ये आठ और तीन ग्यारह और नौ बीस, मतलब दो हजार में से बहादुरों टोटल लोग यहाँ पे दो हजार माने, उसमें से पंद्रह सौ पचास लोग तो पढ़े लिखे हैं। अब परसेंटेज चाहिए तो लो सौ से गुना कर दो, ठीक है। तो तीन जीरो से तीन जीरो खत्म करना, दो से भाग दे देना बेटा, तो कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, ये पॉइंट कितना होगा पाँच, मतलब सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है सो यहाँ पे क्या है, क्या है पढ़े लिखे लोग हैं, देख लो निकाल दिया हमने। तो इतना डिफिकल्ट सवाल आपको लग सकता है, लेकिन उम्मीद रखिए मेंस में आपको इस लेवल के सवाल प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ये बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं सारे बच्चों को मजा आया होगा इस लेवल को सवाल को देख करके। मैंने आपको मेरे को एक प्रैक्टिस तक सवाल लेकर के आया, हर एक टॉपिक का मैं चाहता हूं कि आपको बता दूं किस किस लेवल के सवाल आ सकते हैं। तो अगला हमारा टॉपिक होगा प्रॉफिट एंड लॉस, तो उम्मीद करता हूं उस पर भी हम फिर कुछ सवाल लेकर के आते हैं और आपसे मुलाकात हम करते हैं। तब तक के लिए मेरे दोस्त ये वीडियो को मैक्सिमम दोस्तों शेयर कर देना। फिर मिलते हैं, मुलाकात करते हैं। जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए link पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।